ऑलराइट गाइस, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। और गाइस हम यहाँ पे आपके लिए एक और ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आ गए हैं और हम लोग इस वीडियो में सीखने वाले हैं lambda expression in one video. जी हाँ friends, master in one video. इस वीडियो में मैं आपको सारे कॉन्सेप्ट Lambda Expression के समझाऊंगा। अगर आप बिगिनर हो तो आपको ट्रस्ट मी आपको सारे बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएंगे और आप Lambda Expression के साथ ऑपरेशंस परफॉर्म कर लोगे और Lambda Expression को अपने कोडिंग के वक्त यूज़ करोगे। और बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है और काफ़ी रिकमेंडेड फीचर है क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। तो इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट देखेंगे Lambda Expressions क्या होते हैं, उनको कैसे यूज़ करना है, उसके बेनिफिट क्या है, Lambda Expression को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, Functional Interface क्या है, तमाम चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। आपको सिर्फ क्या करना है, हमें चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करना है, क्योंकि इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और मैं ऐसे ही वीडियोस आपके लिए क्रिएट करता रहता हूँ। अभी वीडियो मैं क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि पिछला वीडियो हम लोगों ने बनाया था, यहाँ पे अगर हम देखें तो हम लोगों ने पिछला वीडियो किया था master stream API in one video. तो उसमें हम लोगों ने कंप्लीट स्ट्रीम एपीआई सीखा था कि भाई java 8 में जो स्ट्रीम एपीआई लॉन्च की गई थी, इंट्रोड्यूस की गई थी, उसका पूरा बेनिफिट क्या है, उसको कैसे हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो ये मैंने कंप्लीट समझाया था विद प्रैक्टिकल। तो वहाँ पे कई सारे हमारे भाई लोगों ने पूछा था कि सर इससे पहले आप Lambda Expression सिखा दीजिए, तब हम लोग यहाँ पे स्ट्रीम एपीआई भी सीख पाएंगे। तो यहाँ पे मैं Lambda Expression की वीडियो लेकर के आ गया हूँ। अब बिना किसी टाइम को वेस्ट किए सबसे पहले चलते हैं और table of content, that means इस वीडियो में हम लोग क्या सीखने वाले हैं, इस वीडियो का कंटेंट देखते हैं। एंड उससे पहले हम लोग रिक्वायरमेंट देखते हैं कि भाई रिक्वायरमेंट हमारी है क्या इस वीडियो के लिए। तो अगर मैं बेसिकली रिक्वायरमेंट की बात करूं तो आपको कोई भी चीज़ रिक्वायरमेंट एज सच नहीं है कि भाई मतलब जब आएगा तभी आप वो चीज़ सीख पाओगे। सबसे पहले चीज़ आपको कोर java आनी चाहिए, साथ ही साथ में कोर java इंपॉर्टेंट तो है ही भाई, क्योंकि आप Lambda Expression एडवांस टॉपिक सीख रहे हो तो कोर java आपको पता ही होने चाहिए। उसके साथ सबसे इंपॉर्टेंट क्या है Lambda Expression को सीखने के लिए, Functional Interfaces. अगर इंटरफेसेस के कॉन्सेप्ट आते हैं तभी आप Lambda Expression को यूज़ कर पाओगे और ये चीज़ समझ पाओगे बेसिकली कि Lambda Expression है क्या और ये हमारे लिए कहाँ पे यूजफुल हो सकता है, तभी आप उसकी मीनिंग समझ पाओगे। तो Functional Interfaces आनी चाहिए, मेथड की ओवरराइडिंग कैसे करना है ये आनी चाहिए। साथ ही साथ में अगर आपको एनोनिमस क्लास वगैरह आती है तब तो बेस्ट एंड गुड है, मतलब उससे वेल एंड गुड है, उससे बढ़िया तो कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो ये सारे अगर कॉन्सेप्ट पता है तो आप बहुत ही आसानी से वीडियो को मतलब आ, मौज एंजॉय करोगे और बहुत सारी चीज़ सीखोगे। अगर आपको ये चीज़ नहीं भी आती तो मैं step by step आपको गाइड करूंगा, सारी चीज़ समझाऊंगा, ऐसा नहीं कि मैं एक भी चीज़ मिस करने वाला हूँ। आपको मैं बताऊंगा Functional Interfaces क्या होते हैं, एनॉर्मस क्लासेस कैसे हम लोग यूज़ करते थे इंप्लीमेंट करने के लिए Functional Interface, and normal classes भी कैसे हम लोग यूज़ करते थे Functional Interfaces को यूज़ करने के लिए। तो सारी चीज़ गाइड करूंगा। अब चलते हुए देखते हैं यहाँ पे इस वीडियो का सिलेबस, मतलब इस वीडियो का क्या टॉपिक्स हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो गाइज अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो सबसे पहले हम लोग सीखेंगे कि Lambda Expression बेसिकली होता क्या है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि मोस्टली लोगों को पता ही नहीं होता कि Lambda Expression होता क्या है, इसको राइट कैसे करते हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे बेनिफिट्स ऑफ Lambda Expression, कि Lambda Expression को यूज करेंगे तो हमें क्या बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग ये सीखेंगे भाई अब ये सीख लिया कि Lambda Expression क्या होता है, उसके फायदे क्या है, तो अब हम लोग ये सीखेंगे कि Lambda Expression हम लोग कैसे राइट कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है Lambda Expression को लिखेंगे क्या।
उसके इंपॉर्टेंट रूल्स क्या हैं उसके बाद सीखेंगे एंड then सीखेंगे Functional Interfaces एंड देखेंगे कैसे हम लोग Functional Interfaces को इंप्लीमेंट करने के लिए Lambda Expression को यूज़ कर सकते हैं। ऑन इंस्टेंट जब आपको जरूरत पड़े तो आप Functional Interfaces को इंप्लीमेंट करने के लिए आप Lambda Expression यूज़ कर लो और उसको आप पास कर सकते हो एज फंक्शन आर्गुमेंट वगैरह भी, ठीक है। एंड then हम लोग देखेंगे Lambda Expression की हेल्प से हम लोग थ्रेड्स को कैसे क्रिएट कर सकते हैं और Lambda को हम लोग अपने डेस्कटॉप एप्लीकेशन स्विंग वगैरह में कैसे यूज़ करते हैं। तो ये पूरा टेबल ऑफ कंटेंट होने वाला हूँ। एक एक step by step हम लोग चलते हैं और सीखते हैं कि बेसिकली ये सारे कंटेंट को कितने आसानी से रैप अप किया जा सकता है, वाइंड अप किया जा सकता है। और आप सिंपली आपको क्या करना है, वीडियो स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक देखनी है, आप गारंटी के साथ सारे कॉन्सेप्ट सीख जाओगे। चलते हैं और हम लोग एक एक कॉन्सेप्ट को स्टार्ट करते हैं और आप भी कॉपी और पेन लेके लैपटॉप लेके बैठ जाइए जिससे आप सारे कॉन्सेप्ट को सीख सको step by step. तो गाइस सबसे पहला ही टॉपिक है what is lambda expression. Lambda expression होता क्या है? अब बेसिकली क्या है, इसका पूरा नाम है Lambda Expression, लेकिन मैं बार बार इसको Lambda बोलता हूँ, Lambda बोलता हूँ, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, Lambda मतलब Lambda Expression ही, शॉर्टकट में Lambda बोल रहा हूँ। एक पहली चीज़ बता दूँ what is lambda expression. Lambda expression को समझने के लिए, समझने से पहले मैं बता दूँ कि Lambda Expression java 8 में ही इंट्रोड्यूस किया गया था, java 1.8 में ही इंट्रोड्यूस किया गया था। इसका मतलब आप java 1.8 से जितने भी लोअर वर्जन है 1.7, 1.6 या 1.5 या उससे भी लोअर वर्जन, आप उनमें ये Lambda Expression को नहीं यूज़ कर सकते थे, ठीक है। लेकिन जब से 1.8 आया और उसके अपर वर्जन में आप Lambda Expression यूज़ कर सकते हो। Lambda expression and stream API one of the most important topic थे जो इंट्रोड्यूस किए गए थे 1.8 वर्जन में। तो ये चीज़ याद रखिएगा, मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं, वैसे मोस्टली लोगों को पता होती है। अब सिर्फ यही दो टॉपिक नहीं थे इंपॉर्टेंट, मतलब ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक थे और सबसे ज़्यादा कह सकते हैं पॉपुलर टाइप के टॉपिक थे कि 1.8 में इंट्रोड्यूस किए गए थे। तो ये टॉप टू कह सकते हैं, lambda is first and second is stream API, ये दोनों इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो 1.8 में इंट्रोड्यूस किए गए थे। और भी एन नंबर ऑफ चीज़ें थी जैसे मेथड रेफरेंसेस वगैरह, ठीक है। अब अगर बात करते हैं कि Lambda Expression बेसिकली होता क्या है, तो Lambda Expression अगर डेफिनेशन की बात करें तो Lambda Expression एक एनोनिमस फंक्शन है। अभी जो एनोनिमस फंक्शन है, एनोनिमस का मतलब ही होता है कि नेमलेस, जिसका कोई नाम नहीं है। एनोनिमस मतलब लावारिस टाइप का कह सकते हैं कि भाई एक लावारिस फंक्शन है। लावारिस फंक्शन मतलब इसका कोई नाम नहीं है। तो अगर इसको डिफाइन करें कि basically lambda expression is a anonymous function या is a anonymous function having no name, इसका नाम नहीं होगा, no modifier and no return type. तो आई थिंक समझ गए होगे, आप जो भी फंक्शन बनाओगे उसका नाम नहीं रखोगे, मॉडिफायर नहीं रखोगे और रिटर्न टाइप नहीं रखोगे, तो उसी को हम लोग एनोनिमस फंक्शन कहते हैं। और Lambda भी एक तरीके का एनोनिमस फंक्शन है। अगर आपको याद हो तो आप एनोनिमस क्लास बनाते हो, क्लास हैविंग नो नेम, आप एरेज बनाते हो, अ क्लास हैविंग नो नेम्स, इसको हम लोग एनोनिमस एरे और एनोनिमस क्लास कहते हैं। उसी तरह एनोनिमस मेथड, एनोनिमस फंक्शन का मतलब होता है कि ऐसा फंक्शन जिसके पास कोई नाम नहीं है, कोई मॉडिफायर नहीं है, कोई रिटर्न टाइप नहीं है। मैं आपको दिखाता हूँ। सपोज एक फंक्शन है आपके पास पब्लिक वॉइड एमोन, यहाँ पे आपके पास फंक्शन है पब्लिक वॉइड एमोन, और इस फंक्शन में सिंपली हम लोगों ने system dot out dot print L N test को प्रिंट कर दिया है। एस ओ पी में system dot out dot print L N. अब हम लोग अगर ये तो अभी मतलब ये वारिस मेथड है, कह सकते हैं कि इसके पास रिटर्न टाइप भी है वॉइड, इसके पास नेम भी है एम और इसके पास पब्लिक मॉडिफायर भी है। तो अगर हम इन तीनों को हटा दें, पब्लिक को हटा दें, वॉइड को हटा दें और एम को हटा दें, मतलब कितना बढ़िया है। आपको पब्लिक नहीं लिखना पड़ेगा फंक्शन बनाते समय, वॉइड नहीं लिखना पड़ेगा, रिटर्न टाइप भी नहीं लिखना पड़ेगा और नाम भी नहीं लिखना पड़ेगा। जो आप मेथड का नाम लिखते हो वो नहीं लिखना पड़ेगा। तो बनेगा क्या, सिंपली ध्यान से देखो, आपने ये पब्लिक यहाँ से हटा दिया, रिमूव कर दिया, आपने वॉइड यहाँ से रिमूव कर दिया एंड एम भी रिमूव कर दिया, और आप सिंपली पैरेंथेसिस यूज करोगे और बाकी सबको सेम रहेगी। ब्रेसेस ओपन होगा, ब्रेसेस क्लोज होगा और system dot out dot println test, body exact वैसे रहेगी। बस हमने हमने क्या किया है, इन तीनों को हटा करके एक नया सिंबल इंट्रोड्यूस कर दिया, दैट इज एरो। यहाँ पे पैरेंथेसिस के बाद जस्ट आपको यहाँ पे एरो, सिंपली एरो लगाना है, एरो सिंबल यूज यहाँ पे यूज कर लिया and this is nothing but lambda. जैसे ही आपने ये काम किया तो ये एक Lambda बन गया। This is a simple lambda function that prints test. ये चीज याद रखिएगा। सिंपली वही काम किया जो हम लोगों ने डेफिनेशन में सीखा। Lambda एक अनोनिमस फंक्शन है, दैट मीन्स आपको नाम हटा देना उस फंक्शन से, मॉडिफायर हटा देना और पब्लिक हटा देना। जो रिजल्टेंट होगा वो हमारा एक Lambda फंक्शन होगा। आपको एक्स्ट्रा एक सिंबल ऐड करना पड़ेगा, दैट इज एरो. आपको पैरेंथेसिस के सामने एक एरो फंक्शन यूज करना पड़ेगा एंड वो हमारा बन जाएगा Lambda. तो आपको समझ में आ गया होगा कि बेसिकली Lambda हमारा है क्या। Lambda एक अनोनिमस फंक्शन है। अब ध्यान से देखिए इसके बेनिफिट्स क्या हो सकते हैं Lambda Expression के। Lambda Expression के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, even n number of benefits हैं, मतलब बहुत सारे बेनिफिट्स हैं कह सकते हैं। सबसे पहले चीज़ कि ये रिड्यूस कर देगा लाइंस ऑफ कोड को। अब ये एक चीज़ मैं आपको और इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दूँ कि ये पूरी पूरी थ्योरेटिकल चीज़ है, तो अगर आप इसको नेट से भी कवर कर सकते हो, कोई इशू नहीं, आप इसके बारे में सीख सकते हो, पढ़ सकते हो, कोई यहाँ पे प्रैक्टिकल चीज़ नहीं। बट फिर भी मैं आपको यहाँ पे पढ़ के समझा देता हूँ कि सबसे पहले Lambda क्या करेगा, आपके reduces the lines of code. ये क्या करेगा, आप जितना लाइंस पहले लिखते थे अगर आप Lambda यूज़ करोगे तो वो कम लाइन में आपका काम हो जाएगा। जो काम आपको लंबे लाइन में करना पड़ता था, कई सारे लाइन में, आठ दो लाइन में करना पड़ता था, वो हो सकता है छः सात लाइन में भी हो जाए। तो Lambda अगर आप यूज़ करते हो तो आपकी लाइंस कम हो जाएगी। बट याद रखिएगा कि इस Lambda को हम लोग सिर्फ और सिर्फ यूज़ कर सकते हैं Functional Interface के साथ। ये चीज़ याद रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट है। विदाउट Functional Interface आप Lambda Expression को नहीं यूज़ कर सकते हो। अभी हम बताएंगे कैसे Functional Interface रिक्वायर्ड है Lambda को यूज़ करने के लिए। Lambda को क्रिएट हम लोगों ने यहाँ पे कर लिया था। आप देखो, आप पब्लिक हटा दिया, वॉइड हटा दिया, अमाउंट हटा दिया, तो हमारा Lambda बन गया। बस ये जो Lambda बना है इसको हम लोग यूज़ करेंगे Functional Interface के साथ, ये चीज़ याद रखिएगा। तो reduces the lines of code but it can only be used with functional interface. Sequential and parallel execution support by passing behaviour as an argument in method. तो सिंपली हम लोग का क्या कर सकते हैं, Lambda इंट्रोड्यूस होने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है वो java में फंक्शनल प्रोग्रामिंग इनेबल हो गई। Functional प्रोग्रामिंग का मतलब है कि हम फंक्शन को एज अ एंटिटी ट्रीट कर सकते हैं और फंक्शन को दूसरे फंक्शन के आर्गुमेंट में पास कर सकते हैं। तो वहाँ पे अब उसके आगे का काम सीक्वेंशियल एग्जीक्यूशन करना है कि पैरेलल एग्जीक्यूशन करना है, ये चीज़ तो भाई डिपेंड करेगा कि मतलब java एग्जीक्यूट करेगा। सपोज आपने तीन फंक्शन पास कर दिए तो तीनों एग्जीक्यूट कर सकते हैं साथ में, तो पैरेलल एग्जीक्यूशन हो जाएगा। तो सीक्वेंशियल और पैरेलल एग्जीक्यूशन साथ में सपोर्ट करेगा। क्यों? क्योंकि हम लोग Lambda को, Lambda एक फंक्शन ही है, Lambda को फंक्शन को दूसरे फंक्शन के आर्गुमेंट में पास कर सकते हैं।
That enables the functional programming. तो ये चीज़ याद रखिएगा, Lambda की हेल्प से सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स ये भी है कि java 8, क्योंकि हम लोग को पता है कि java क्या थी, एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी, बट Lambda को, Lambda के आने के बाद java Functional programming के बिहेवियर्स को भी शो करती है, क्योंकि हम लोग फंक्शंस को भी पास कर सकते हैं as an argument of method functions, ठीक है। To call APIs very effectively, तो हम लोग क्या कर सकते हैं कि Lambda की हेल्प से एपीआईज जितनी है प्री डिफाइंड क्लासेस एंड इंटरफेसेस, उनको बहुत आसानी से कॉल कर सकते हैं within few lines of code. तो बहुत ही मतलब आसानी से आप वेरी इफेक्टिवली एपीआईज को कॉल कर सकते हो। और अगर मैं बताऊं तो सबसे इंपॉर्टेंट है कलेक्शन की एपीआईज जो होती हैं, जैसे स्ट्रीम एपीआई वगैरह, आप बहुत इफेक्टिवली यूज़ कर सकते हो अपने Lambda की हेल्प से। अगर आपने पिछला वीडियो देखा होगा Lambda स्ट्रीम एपीआई वाला, तो आपको पता होगा कि Lambda कैसे यूज़ हो रहा था और कितनी इंपॉर्टेंस है Lambda के स्ट्रीम एपीआई में। And last, to write more readable, maintainable and concise code. तो अगर आप Lambda यूज़ करते हो तो आप बहुत आसानी से और आ, अच्छे से कोड लिख पाओगे, जिसको पढ़ना आसान होगा, मेंटेन करना आसान होगा और कंसाइज कोडिंग होगी, मतलब जितनी ज़रूरत है उतनी ही कोडिंग होगी, ऐसा नहीं आप फर्जी कोड लिख रहे हो। तो to write more readable, maintainable and concise code. तो ये इंपॉर्टेंट चार बेनिफिट्स हैं Lambda Expression के, और इनको और मैनिपुलेट करके बहुत सारी चीज़ें आप बना सकते हो पॉइंट्स, बट ये सबसे इंपॉर्टेंट चार बेनिफिट्स हैं, ठीक है। To reduce lines of code, sequential and parallel executions, to call API very effectively, and to write more readable and functional programming. Enables functional programming, ये चीज़ भी याद रखिएगा, ठीक है। अब अगर बात करें how to write Lambda, तो अभी हम लोग ने सीखा था कि Lambda को हम लोग कैसे राइट करेंगे। Lambda को राइट करने का सिंपल तरीका है, आपको फंक्शंस एंड मेथड्स बनाने तो आते होंगे, फंक्शन और मेथड्स बनाने तो आते होंगे। बहुत सारे आपने कोर java में मेथड्स बनाए होंगे, फंक्शंस बनाए होंगे, क्लास के अंदर मेन मेथड बनाया होगा, टेस्ट मेथड, सम, ऐड, तमाम तरह के मेथड्स बनाए होंगे। मेथड्स को ओवरराइड भी किया होगा, ओवरलोड भी किया होगा, और बहुत सारे तरीके चीज़ें ऑपरेशंस आपने परफॉर्म किए होंगे। तो अभी हम लोगों ने थोड़ी देर पहले सीखा था कि Lambda एक एनोनिमस फंक्शन है। तो मान लो ये सपोज हमारा एक फंक्शन है जो क्या कर रहा है, सिंपली टेस्ट प्रिंट कर रहा है। ये नॉर्मल फंक्शन है, नॉर्मल मेथड है, ठीक है। और हम लोग क्या करेंगे, इन मेथड से एनोनिमस बनाने के लिए हम लोग नाम हटा देंगे, एमोन हटा देंगे, वॉइड हटा देंगे एंड पब्लिक भी हटा देंगे, ये सारे चीज़ हटा देंगे एंड यहाँ लगा देंगे एरो फंक्शन। अगर आप इधर देख सको तो ये हमारा बन जाएगा Lambda. बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी मैं और चीज़ आपको दिखाऊंगा। सपोज यहाँ पे एक फंक्शन है जो ऐड कर रहा है हमारे दो नंबर्स को, ए एंड बी को। Simply public int and sum नाम का फंक्शन है जिसका रिटर्न टाइप है इंट एंड ये पब्लिक इसका मॉडिफायर है एंड दो ये पैरामीटर्स को ले रहा है, मतलब दो पैरामीटर्स यहाँ पे आ रहे हैं आर्गुमेंट में, integer A and integer B, और दोनों को ये क्या कर रहा है, रिटर्न कर रहा है ए प्लस बी। मतलब जो भी आप नंबर्स दोनों पास करोगे उनको ये सम करके रिटर्न कर देगा। तो इसको हम लोग Lambda में कन्वर्ट कर सकते हैं, क्योंकि हमें पता है Lambda एक एनोनिमस फंक्शन है, तो हम लोग पब्लिक हटा देंगे, इंट हटा देंगे एंड सम भी हटा देंगे। एंड यहाँ पे हम लोग इंट्रोड्यूस कर देंगे एक एरो सिंबल। देखिएगा, ये देखिए हम लोग इधर की सारी चीज़ें मैंने हटा दी, पैरेंथेसिस को सेम एज इट इज मैंने रखने दिया, फिर int is int comma int a comma int b, and यहाँ पे मैंने सिंपली एक्स्ट्रा सिंबल यूज कर लिया एरो फंक्शन, एंड बाकी का पूरा का पूरा एज इट इज कोड मैंने नीचे लिख दिया है। और आप सेमीकोलन अगर लगाना मत भूलिएगा, ठीक है, चीज़ याद रखिए। अभी हम लोग कोड करेंगे तो एक्चुअल में चीज़ हम लोग समझेंगे। तो ये बेसिकली हमारा बन गया Lambda. तो Lambda लिखना बहुत आसान है, आप एक फंक्शन लिखिए और फंक्शन में से, क्योंकि Lambda एक एनॉनिमस फंक्शन है, तो फंक्शन में से आप मॉडिफायर, रिटर्न टाइप एंड नाम को हटा दीजिए और इंट्रोड्यूस कर दीजिए ये वाला एरो फंक्शन। जैसे आप ये वाला एरो सिंबल, नॉट फंक्शन, जैसे आप ये वाला एरो सिंबल इंट्रोड्यूस कर दोगे आपका ये Lambda क्रिएट हो जाएगा। अब कुछ रूल्स हैं इंपॉर्टेंट जो Lambda के बारे में आपको पता होने चाहिए कि Lambda को और कंस, मतलब और कंसाइज किया जा सकता है, दैट मीन्स इसमें और नंबर ऑफ लाइंस रिड्यूस किया जा सकते हैं। तो दो रूल यहाँ मैं बताऊंगा जो आपको आने ही आनी चाहिए। सबसे पहला पहला rule, if the body of the lambda expression contain only one statement. तो अभी हम लोग पीछे जो देख रहे थे, आप देखो यहाँ पे, तो इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही लाइन थी, return a plus b, return a plus b. तो अगर बॉडी Lambda Expression के बॉडी में सिंपली एक ही स्टेटमेंट है, then curly braces are optional. तो कर्ली ब्रेसेस ऑप्शनल है, आप कर्ली ब्रेसेस को हटा भी सकते हो, मतलब कर्ली ब्रेसेस जरूरी नहीं है, आप उसको हटा दो, कोई दिक्कत नहीं, और छोटा बन जाएगा, वो दो ब्रेसेस आपको लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट रूल तो यही था कि if the body of the lambda expression contains only one statement then curly braces are optional. आप लगाओ चाहे ना लगाओ, ये आपकी मर्जी, लगा भी सकते हो और नहीं भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। दूसरा ऑप्शन, बहुत बार java कंपाइलर java कंपाइलर क्या करता है, java कंपाइलर जब आप Lambda कोई लिखते हो और उसके अंदर कोई पैरामीटर अगर ले रहे हो, जैसे अभी हम लोग ने पिछली बार यहाँ पे पिछले में ए और बी लिया था, यहाँ पे इसकी बात मैं कर रहा हूँ, इंट ए इंट बी। तो जब भी आप आर्गुमेंट में पैरामीटर वेरिएबल ले रहे हो और उसका टाइप दे रहे हो, तो java कंपाइलर उसके टाइप को खुद रेफर कर लेगा, तो आपको टाइप लिखने की भी जरूरत नहीं है। सिंपली इस वाले कोड में आप ए लिख दो और बी लिख दो, ए और बी लिख दो, इसका टाइप इंट है कि डबल है कि फ्लोट है कि स्ट्रिंग है, ये अपने आप से क्या कर लेगा, वो अपने आप से रेफर कर लेगा, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप वहाँ पे ब्रेसेस में ए और बी लिख करके फिर एरो लगा दो इसको Lambda बनाने के लिए, और सिंपली अपना बॉडी लिख दो, दैट्स इट. तो Java compiler also infer the type of the variable passed in arguments. तो जो आप आर्गुमेंट में वेरिएबल पास कर रहे हो उसका जो टाइप है वो अपने आप से रेफर कर लेगा। कौन रेफर कर लेगा? java का compiler. Hence type is optional. तो टाइप लिखने की जरूरत नहीं, जो आप आर्गुमेंट में वेरिएबल पास कर रहे हो उनका। अब इसका इसका एग्जाम्पल देखते हैं। तो ध्यान से देखिए, सपोज हमारे पास यहाँ पे एक Lambda है, सॉरी एक फंक्शन है जो रिटर्न कर रहा है length of the string, string की लेंथ है। तो आप कैसे फंक्शन बनाते थे, पब्लिक इंटीजर, क्योंकि रिटर्न कर रहा है लेंथ, तो आप यहाँ पे इंट लिख दोगे एंड इसका नाम था गेट लेंथ एंड ब्रैकेट में स्ट्रिंग ले रहा है, इसी स्ट्रिंग की लेंथ हम लोग यहाँ से रिटर्न करवाएंगे। तो रिटर्न सिंपली लिख देंगे S T R dot length. जैसे हम लोग यहाँ S T R dot length लिखेंगे, यहाँ से लेंथ रिटर्न हो जाएगा, नंबर ऑफ कैरेक्टर्स अगर पाँच होंगे तो पाँच हो चला जाएगा, छः होंगे तो छः चला जाएगा, सात होंगे तो सात चला जाएगा। तो अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अगर इसका Lambda लिखना हो तो बहुत आसान है। सिंपली हम लोग क्या करेंगे, सिंपली देखो पब्लिक हटा देंगे, इंट हटा देंगे एंड गेट लेंथ हटा देंगे, ये तीनों चीज़ हम लोग हटा देंगे। परफेक्ट। तो हमारे पास यहाँ पे बन जाएगा S T R string, string S T R.
बट अभी हम लोग ने रूल पढ़ा क्या था कि अगर हम लोग Lambda में जब ये वाला ब्रैकेट लिखते हैं पैरामीटर वाला या आर्गुमेंट वाला, तो हम लोग टाइप को हटा सकते हैं। क्यों टाइप को इसलिए हटा सकते हैं क्योंकि java का कंपाइलर ये रेफर कर लेगा अपने आप से, इन्फर कर लेगा उसका टाइप, वो खुद समझ जाएगा कि एस टी आर किस टाइप का है, ये एस टी आर स्ट्रिंग टाइप का है। अब ये कैसे रेफर करेगा ये चीज़ का भी लॉजिक है, क्योंकि ये Functional Interface जो हम लोग यूज़ करेंगे वहाँ पे हम लोग टाइप बना के रखेंगे ऑलरेडी, तो वहाँ से वो रेफर कर लेगा कि अच्छा आप इस इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर रहे हो तो उस इंटरफेस का जो मेथड है वो स्ट्रिंग टाइप का वेरिएबल ले रहा है, तो ये ऑब्वियसली बात स्ट्रिंग टाइप का होगा। तो ये चीज़ याद है, ये इसका लॉजिक है कैसे इन्फ्रेंस करता है। एंड then हम लोग एरो लगाएंगे क्योंकि हम लोग Lambda बना रहे हैं, तो हम लोग अपने आर्गुमेंट पैरेंथेसिस के जस्ट आफ्टर एरो लगा देंगे। एंड हम लोग अभी देख सीखे थे कि अगर हमारे मेथड के बॉडी में सिर्फ एक ही लाइन है तो हम लोग इस ब्रेसेस को भी रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने वही किया है, दूसरा रूल यहाँ पे लगा दिया हम लोगों ने, ब्रेस पहला रूल लगा दिया, ब्रेसेस को हम लोगों ने सिंपली यहाँ पे रूल रिमूव कर दिया। तो दूसरा रूल ये था कि टाइप हम लोग हटा सकते हैं, इन्फ्रेंस अपने आप हो जाएगी। और पहला रूल ये था कि हम लोग यहाँ पे ब्रेसेस को हटा सकते हैं अगर सिंगल लाइन है, तो वही हम लोगों ने किया। तो अब देखोगे ये जो लाइन ऑफ कोड है वो कितना छोटा लाइन ऑफ कोड हो गया, सिर्फ एक ही लाइन में हमारा काम हो गया। और यहाँ पे आप पूरा का पूरा लिख रहे थे, ब्रेसेस भी लगा रहे थे और तमाम चीज़ कर रहे थे। बट ये ब्रेसेस आप तभी हटाओगे जब सिंगल लाइन है। जब सिंगल लाइन ऑफ कोड होगा आपके Lambda के बॉडी में तो ब्रेसेस ऑप्शनल है, बट अगर मल्टीपल लाइन है तो आपको ब्रेसेस लगाने पड़ेंगे। तमाम चीज़ें Functional Interface के बारे में थोड़ा सा सीख लेते हैं, क्योंकि अभी तक हम लोगों ने काफ़ी Lambda के बारे में काफ़ी चीज़ें सीख ली हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे Functional Interface बेसिकली है क्या।
तो गाइज अब बात करते हैं Functional Interface. और Functional Interface क्या होता है ये चीज़ समझते हैं, और फिर Functional Interface का हम लोग कैसे यूज़ करेंगे अपने Lambda Expression के साथ। और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि अगर आपको Functional Interface समझ में आ गया तो आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगा बिल्कुल कि Lambda Expression को कैसे यूज़ करना है, कॉल करना है। तो Functional Interface के बारे में तीन चीज़ हम लोग समझेंगे और यही तीन चीज़ हमें यूज़ होंगी Lambda Expression के बारे में। हालांकि जो इंटरफेस टॉपिक है वो बहुत बड़ा टॉपिक है कि भैया इंटरफेस क्यों बनाते हैं, इंटरफेस क्या होता है, इंटरफेस कैसे बनाते हैं, फिर इंटरफेस को यूज़ कैसे करते हैं, और फिर जो नए फीचर्स आए हैं जैसे इंटरफेस के अंदर static method, default method and तमाम तरीके के मेथड जो होते हैं वो सब तो इंटरफेस का टॉपिक है। होपफुली आपको समझ में आता है, अगर नहीं आता तो फिर आप चुपचाप इस video को देखिए, आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ठीक है, तो अगर मैं Functional Interface की बात करूँ तो अगर कोई इंटरफेस है वो कंटेन करता है सिर्फ और सिर्फ one abstract method, then it is a Functional Interface. अगर कोई Functional Interface है और अगर वो एक ही मेथड रखता है अपने अंदर एब्स्ट्रैक्ट वाला, एब्स्ट्रैक्ट वाला इनकम्प्लीट, तो उसको हम लोग Functional Interface कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हमारा रनेबल इंटरफेस हो गया, कॉलेबल इंटरफेस हो गया एंड कंपेरेबल इंटरफेस हो गया। आपको पता होगा कि जब हम लोग को Thread बनाना होता है तो हम लोग के पास रनेबल इंटरफेस है, उसको हम लोग सिंपली इंप्लीमेंट कर लेते हैं अपने क्लास में और उसका रन मेथड ओवरराइट कर देते हैं। दैट सिंपली मीन्स कि रनेबल इंटरफेस का सिर्फ एक ही एक, एक ही मेथड है, वो मेथड है रन। तो ऐसा करके जो पहले से मेथड्स, जो पहले से इंटरफेसेस बने बनाए हैं उसके अंदर भी एक ही मेथड है, तो उसको भी हम लोग Functional Interface as a treat कर सकते हैं, वो Functional Interface होता है। या हम लोग भी अपना Functional Interface बना सकते हैं, दैट मीन्स एक इंटरफेस बना दें और फिर वो इंटरफेस के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड रख दें तो वो हमारा एक Functional Interface हो जाएगा। आई थिंक समझ गए होंगे। तो आपको सिर्फ याद ये रखना है कि अगर कोई इंटरफेस है, चाहे हम बनाए चाहे पहले से बना बनाया हो, अगर उसके अंदर सिर्फ एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड है, इनकम्प्लीट मेथड है, तो उसको हम लोग बोल सकते हैं या वो हमारा एक Functional Interface है। तो अब हम लोग को सिंपली ध्यान से देखिए, to call lambda expression require functional interface. तो फंक्शन हम लोग Lambda Expression तो बनाना सीख गए, बट जब उसको कॉल करना होगा तो हमें Functional Interface की रिक्वायरमेंट होगी। ये चीज़ याद देखिए, इसीलिए हम लोग Functional Interface यहाँ पे सीख रहे हैं कि भैया Functional Interface Lambda Expression सीखने की क्या जरूरत है। तो Lambda Expression तो हम लोग बनाना सीख लिए हैं, कैसे बनाते हैं। कोई फंक्शन है उसमें आप मॉडिफायर नेम और रिटर्न टाइप हटा दीजिए एंड then arrow implement कर दीजिए, एरो फंक्शन एरो सिंबल जो है उसको लगा दीजिए, तो वो बन जाता है हमारा Lambda Expression. बट इस Lambda Expression को कॉल करने के लिए या यूज करने के लिए हमें Functional Interface की रिक्वायरमेंट है, इसीलिए हम लोग Functional Interface सीख रहे हैं। Functional Interface बेसिकली होता क्या है, कोई इंटरफेस है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड है तो उसे हम लोग Functional Interface कहते हैं। अब Lambda Expression जो है वो basically use to implement functional interface in very simple and short manner. तो जो Lambda Expression है वो बहुत आसानी से किसी भी Functional Interface के मेथड को ओवरराइड कर सकता है, बहुत आसानी से, मतलब बहुत ही आसानी से। तो अभी हम लोग देखेंगे कैसे कोई इंटरफेस है तो उसके मेथड्स को किन किन तरीकों से ओवरराइड कर सकते हैं, और वहाँ उसी में से एक मेथड है हमारा lambda expression. That means lambda expression की हेल्प से हम लोग किसी भी इंटरफेस को इंप्लीमेंट करके उसको यूज कर सकते हैं। सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा कैसे काम करना है। आप चलते हैं और प्रैक्टिकली हम लोग इसको देखते हैं कि हम लोग Functional Interface कैसे बनाते हैं एंड then हम लोग उसका Lambda कैसे क्रिएट करते हैं, उसको यूज करते हैं। तो अब हम लोग सिंपली चलेंगे अपने IntelliJ IDEA में और वहाँ पे पूरा प्रैक्टिकली प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन करेंगे। तो without wasting any time let's go into our IDE. तो वैसे हम लोग सिंपली यहाँ पे IntelliJ को रन कर देंगे और IntelliJ को ओपन करेंगे। अंदर यहाँ पे हम लोग एक प्रोजेक्ट बनाने वाले हैं, Lambda Learn Lambda या कुछ ऐसा करके एक प्रोजेक्ट बना लेंगे, ठीक है। और यहाँ पे मैंने डार्क थीम एक्टिवेट करके रखा है, ठीक है। डार्क थीम बेसिकली एक्टिवेट करके रखा है। तो मैं बता देता हूँ ये डार्क थीम अगर आप कहाँ से लाओगे, ठीक है। तो पिछला वाला प्रोजेक्ट हमारा ओपन है, अभी तक मैंने कोई काम नहीं किया इस प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो हम लोग इसको सब क्लोज कर देते हैं और स्ट्रीम एपीआई वाला प्रोजेक्ट हमारा ओपन है, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले मैं बता दूं इसका मैंने थीम कैसे चेंज किया। हम लोग ने यहाँ पे सेटिंग्स पे गए, हम लोग मतलब मैं सेटिंग्स पे गया एंड अपीयरेंस एंड बिहेवियर में आप यहाँ पे अपीयरेंस एंड बिहेवियर है और यहाँ पे हाई कंट्रास्ट को मैंने एक्टिवेट कर दिया, सिंपल हाई कंट्रास्ट को एक्टिवेट कर दिया। अगर आपको हाई कंट्रास्ट नहीं चाहिए तो आप यहाँ पे ड्रैकुला वगैरह भी यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ये टोटल आपकी मर्जी है। तो जैसे अगर आप ड्रैकुला यूज़ करना चाह रहे हो तो आप यहाँ पे, आपके पास यहाँ ड्रैकुला है, इसको ड्रैकुला को एक्टिवेट कर दो तो आप देखोगे यहाँ ड्रैकुला चेंज हो गया। या अगर आप कोई और थीम एक्टिवेट करना चाह रहे हो तो आप यहाँ पे और भी मैंने इंस्टॉल करके भी रखे, या फिर आप इंटेलिजे लाइट कर दो। हम लोग इंटेलिजे लाइट यूज़ कर लेते हैं, हल्का वाइट कलर वाला, और इसमें हमें चीज़ें समझ में आएगी। तो हम लोग एक नया प्रोजेक्ट बना लेते हैं, फाइल पे चलते हैं, न्यू एंड न्यू पे प्रोजेक्ट का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक कर देते हैं।
एंड सिंपली हम java प्रोजेक्ट बना रहे हैं और हम लोग को पता है कि ये जो Lambda का फीचर है वो java 1.8 के ऊपर है, तो हम लोग बेसिकली यहाँ java 14 यूज़ करेंगे। आप कोई भी वर्जन यूज़ कर सकते हो, कोई भी चेंजेस नहीं होगा, exact as it is coding होगी। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड सिंपल नेक्स्ट पे चलेंगे एंड हम यहाँ पे वही तरीका यूज़ करेंगे। हम लोग बेसिकली क्या करेंगे, यहाँ प्रोजेक्ट का नाम दे देंगे अपना, यहाँ पे Lambda, परफेक्ट है, lambda master lambda in one video, master lambda ऐसे ही देते हैं, मास्टर Master Lambda, आपकी मर्जी आप क्या दो, कोई इशू नहीं, ठीक है। मैं फिनिश कर दूंगा एंड थोड़ा सा वेट कर दूंगा और मैं इसी विंडो पे ओपन करना चाह रहा हूँ तो मैं इस विंडो पे क्लिक कर दूंगा एंड थोड़ा सा वेट करूंगा, ये प्रोजेक्ट को सिंपली क्रिएट कर देगा, ठीक है। थोड़ा सा इंडेक्सिंग वगैरह करेगा तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। मेरा सिस्टम थोड़ा फास्ट है तो इसने प्रोजेक्ट को क्रिएट कर दिया। मैं एक काम करता हूँ, मैं थोड़ा सा फॉन्ट यहाँ पे और बड़ा कर लेता हूँ। यहाँ पे सेटिंग्स पे चलते हैं एंड मैं पूरे अपीयरेंस पे चलता हूँ एंड यहाँ पे तेरह है, इसको हम लोग पंद्रह कर देते हैं, हल्का सा ये इस तरफ का फॉन्ट बड़ा हो जाएगा। एंड एस आर सी पे हम लोग जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम लोग एक पैकेज बना लेंगे, java पैकेज, इसका नाम दे देंगे हम लोग वर्क, ठीक है, वर्क। सिंपली पैकेज बनाना सीख लीजिए, पैकेज बनाना इसलिए सीख लीजिए, पैकेज बनाने की आदत डाल दीजिए, क्योंकि जब आप कोई रियल टाइम प्रोजेक्ट पे काम करोगे तो आपको पैकेज के अंदर ही काम करने होंगे और अलग अलग स्पेसिफिक काम के लिए स्पेसिफिक पैकेज बनेगा। तो आई थिंक पैकेज बनाना आपको आना चाहिए। इसलिए जब आप कोई चीज़ सीख रहे हो तब भी वहाँ पे पैकेज बना बना के काम करो, जिससे कि आपकी एक आदत हो जाएगी और लॉन्ग टर्म में आपको मतलब वो हैबिट हो जाएगी काम करने के लिए, तो आपके लिए वो बेनिफिशियल होगा, ठीक है। अब हम लोग सिंपली राइट क्लिक करके ओपन करते हैं और यहाँ पे एक एप्लीकेशन बना लेते हैं मेन, जहाँ से हमारा पूरा का पूरा सिस्टम स्टार्ट होगा, ठीक है। सिस्टम स्टार्ट का मतलब इसके अंदर हमारे पास मेन मेथड होगा, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ एक मेन मेथड है और यहाँ पे हम लोग एस आउट करके यहाँ पे my system starts, my system starts, तो बेसिकली हमारे पास एक यहाँ पे मैसेज आ जाएगा अगर मैं इस फाइल को रन करता हूँ, ठीक है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना Lambda Expression की पूरी की पूरी प्रैक्टिकल वर्किंग, ठीक है। हमारा यहाँ आउटपुट आ रहा है परफेक्ट, इसको हम छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। कंट्रोल और व्हील की मैं यूज़ कर रहा हूँ छोटा बड़ा करने के लिए। चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे थे किस पे, Functional Interface पे थे। किस पे थे? Functional Interface पे थे। अभी हम लोगों ने सीखा था Functional Interface बेसिकली क्या होता है। Functional Interface होता है ऐसा इंटरफेस जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड हो, ठीक है। अब वो चाहे आप बनाओ या खुद से बना बनाए हो। जैसे मैंने आपको एग्जांपल भी दिया कि रनेबल इंटरफेस, तो अगर आप देखो रनेबल है java डॉट लैंग के अंदर, तो अगर मैं इसको ओपन करता हूँ, कंट्रोल एंड क्लिक करता हूँ, तो आप देखोगे इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही मेथड है। आप देखो पब्लिक एब्स्ट्रैक्ट वॉइड रन, तो एक तरीका क्या है, एब्स्ट्रैक्ट, एक मेथड एब्स्ट्रैक्ट है, दैट मीन्स ये हमारा एक Functional Interface है। और जब भी आप कोई Functional Interface बनाओगे तो आप यहाँ पे at functional interface annotation use कर सकते हो। हालांकि नहीं भी यूज करोगे तब भी वो Functional Interface रहेगा ही रहेगा, बट यहाँ पे एक्सप्लिसिटली बता सकते हो कि वो Functional Interface है with the help of at functional interface annotation.
इसी तरह अगर आपको कॉलेबल इंटरफेस देखना है तो आप यहाँ पे कॉलेबल इंटरफेस भी देख सकते हो, ठीक है। इसके पास भी एक ही मेथड है कॉल। एंड इसी तरीके से तमाम मेथड्स हैं, जैसे मैंने आपको बताया कंपेरेबल इंटरफेस भी है, ठीक है, कंपेरेबल इंटरफेस है वो भी हमारे पास एक ही मेथड है उसके जिसके पास कंपेयर टू, ठीक है। एंड ये भी हमारा Functional Interface है जिसके पास एक मेथड है वो Functional Interface है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, जिसके पास वन, जिस इंटरफेस के पास वन मेथड है that is a functional interface. और कहीं ना कहीं उस, उस इंटरफेस को हम लोग यूज़ कर सकते हैं, किसकी हेल्प से, उसको हम लोग Lambda की एक्सप्रेशन की हेल्प से यूज़ कर सकते हैं। Lambda कैसे बनाना ये चीज़ मैं अभी सिखाया था, फिर भी हम लोग उसको यूज़ करना सीखेंगे। चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आपको कोई इंटरफेस बनाना है तो उसको एब्स्ट्रैक्ट Functional Interface कैसे बनाएंगे। तो सिंपली हम लोग वर्क पे चलते हैं, राइट क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे मैं एक इंटरफेस बनाऊंगा, ठीक है। तो हम लोग क्लास पे चलते हैं एंड इंटरफेस पे मैं क्लिक करूंगा, नाम दे दूंगा इसका my inter, my inter and simply मैं इंटरफेस पे क्लिक करूंगा एंड एंटर कर दूंगा, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ इंटरफेस बन गया। अभी ये नॉर्मल इंटरफेस है, बट मैं इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड बनाऊंगा, public abstract void and say hello. तो ये सिंपल सा मैंने एक ही एब्स्ट्रैक्ट मेथड मेथड बनाया, इसीलिए इसको हम लोग बोल सकते हैं Functional Interface. Functional Interface इसके अंदर एक मेथड है, इसलिए हम लोग Functional Interface को बोल सकते हैं। आप ध्यान से देखिए, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ एक एब्स्ट्रैक्ट मेथड है, बट ऐसा कोई जरूरी नहीं कि आप एक एक मेथड रखो, इसमें इसके अंदर आप दो मेथड भी रख सकते हो, तीन मेथड रख सकते हो, कोई जितने मर्जी उतने मेथड रख सकते हो। पब्लिक वॉइड एंड हाउ, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दो मेथड बना दिया एब्स्ट्रैक्ट। अगर मैंने दो मेथड बना दिया एब्स्ट्रैक्ट तो ये बेसिकली हमारा Functional Interface नहीं होगा, ये चीज़ याद रखिएगा। Functional Interface के लिए सिर्फ सिंगल मेथड की जरूरत है। तो अब अगर मैं यहाँ पे दो मेथड बना देता हूँ तो ये सक्सेसफुली कंपाइल हो जा रहा है प्रोग्राम। बट ध्यान से देखिए, अगर मैं यहाँ पे चल के और कंपाइलर को मैं बता दूं कि भैया ये जो है वो हमारा एक Functional Interface है, उस केस में अगर मैं यहाँ पे मेथड को बनाता हूँ public void, public void and इसका नाम देता हूँ हाउ, ठीक है। उस केस में ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट भी लगा दूं वरना आप लोग कहोगे, ठीक है। उस केस में Functional Interface लगाने का फायदा क्या है कि आपको यहाँ पे मल्टीपल मेथड्स नहीं रखने हैं। तो ये बता रहा है कि अगर आप Functional Interface बना एनोटेशन यूज कर रहे हो तो आपको सिंगल ही मेथड रखने हैं। तो Functional Interface लगाने का सिर्फ एक ही फायदा है कि भैया अगर आप Functional Interface नहीं रखोगे, ये एनोटेशन नहीं यूज करोगे अपने इंटरफेस के अंदर, तो हो सकता है कि इस इंटरफेस के अंदर एक से ज़्यादा मेथड भी हो जाए। लेकिन अगर आपने Functional Interface डिक्लेयर कर दिया है एनोटेशन की हेल्प से, तो वो सिर्फ और सिर्फ रिस्ट्रिक्ट कर देगा कि भाई एक ही मेथड होंगे। तो कोशिश करो जब भी मेथड बनाओ और आप ऐसा कोशिश कर रहे हो कि भाई वो Functional Interface है, तो आपको यहाँ पे at the rate functional interface लिखना चाहिए। नहीं लिखोगे तो यहाँ पे एक से ज़्यादा मेथड हो सकते हैं, फिर Functional Interface की प्रॉपर्टीज़ को मतलब हटा देगा, याद रखिएगा। तो ये बेसिकली हमारा एक Functional Interface हो गया। अब बात आती है इस इंटरफेस को यूज़ कैसे करेंगे। इस इंटरफेस को यूज़ कैसे करेंगे, तो इस इंटरफेस को यूज़ करने के एन नंबर ऑफ तरीके हैं। सबसे पहला तरीका है create our own class, create our own या create separate class, separate separate class and implements this interface. तो एक तरीका है कि आप एक नई क्लास बना लीजिए और इसको क्या कर दीजिए, सिंपली इसको इंप्लीमेंट कर लीजिए। मैं आपको करके भी दिखाता हूँ। चलो मैं एक नई क्लास बना लेता हूँ, ठीक है, नाम देता हूँ माई इंटर इम्पल, माई इंटर इम्पल, ठीक है। एंड सिंपली हम लोग क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, हम लोग अपने माई इंटर को यूज करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे एंड इंप्लीमेंट्स कर लेंगे माई इंटर को, माई इंटर को इंप्लीमेंट कर लेंगे। And we have to override this method. तो हमें इस मेथड को ओवरराइड करना पड़ेगा। कौन से मेथड को? इस वाले मेथड को ओवरराइड करना पड़ेगा। दैट में इसकी बॉडी हमें देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आते हैं, सिंपली हम लोग देते हैं I am I am saying hello from, from my inter impl, ठीक है। तो एक तरीका है कि सिंपली आपने एक नई क्लास बना ली और इंप्लीमेंट कर लिया माई इंटर। तो आप खुद सोचो जितने इंटर इंटरफेसेस होंगे, सपोज 100 इंटरफेसेस हैं तो आपको 100 एक्स्ट्रा क्लासेस बनानी पड़ेंगी। एंड then हम लोग उसको मेन में यूज कर सकते हैं। हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने ऑब्जेक्ट क्रिएट कर सकते हैं माई इंटर इम्पल का, ठीक है। एंड हम लोग फिर उसको रख सकते हैं वेरिएबल में, माई इंटर वेरिएबल में, या हम लोग अपने माई इंटर पेरेंट क्लास के वेरिएबल में भी रख सकते हैं। एंड then हम लोग my inter dot and say hello use कर सकते हैं। तो इतना लंबा प्रोसेस करना पड़ा तब जाके हमारा एक इंटरफेस यूज हुआ जो कि Functional Interface है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ Lambda Expression ही यूज होता है Functional Interface को यूज करने के लिए। आप खुद सोचो, जब java 1.8 से पहले 1.7 में भी तो इंटरफेसेस रहे होंगे, और इंटरफेसेस रहे होंगे तो उसमें एक मेथड भी रहा होगा, तो उसमें यही तरीका यूज होता था काम करने का। जो दूसरा तरीका है इस इंटरफेस को यूज करने का, दूसरा तरीका इस, इस, इस इंटरफेस को यूज करने का है, वो सिंपल क्या करो आप, सपोज आपको यहीं पे इसकी ज़रूरत है, यहीं पे आपको इंप्लीमेंटेशन देने की ज़रूरत है और आपको अलग से कोई क्लास बनाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सपोज आप यहाँ पे आपने इस माई इंटर को यूज़ करना चाह रहे थे, बट आपने क्या किया, एक नई क्लास बना ली एंड then method call किया, लेकिन आपको यहीं तुरंत 4 इंप्लीमेंटेशन करनी है या 5 इंप्लीमेंटेशन करनी है, तो आपको 4 क्लासेस बनाना मतलब बहुत ही हेक्टिक प्रोसेस हो जाएगा, बहुत लंबा प्रोसेस हो जाएगा। तो आप क्या क्या यूज़ कर सकते हो, आप एनोनिमस क्लास, एनोनिमस क्लास यूज़ कर सकते हो for implementing interface, implementing class और इंटरफेस, इंप्लीमेंटिंग इंटरफेस। आप तुरंत वहीं पे एनोनिमस क्लास क्रिएट कर सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ। सपोज ये इंप्लीमेंटेशन आपको अलग से नहीं देनी थी तो आप क्या कर सकते हो, मेन मेथड पे आकर के इसको हम लोग कमेंट कर सकते हैं और यहाँ पे हम लोग यूज कर सकते हैं एनोनिमस क्लास। कैसे, ध्यान से देखिए, मैं यहाँ पे माई इंटर का वेरिएबल ले रहा हूँ और आपने बहुत बार यूज़ किया होगा जब आप स्विंग में एक्शन लिसनर बनाते हो या तमाम जगह पे आपने यूज़ किया होगा, ठीक है। तो आपको सिंपली न्यू लिखना है और यहाँ पे माई इंटरफेस का ही ऑब्जेक्ट बनाना है, ठीक है। देखो सिंपली यहाँ पे आपने कर दिया, वही चीज़ है, बस यहाँ पे आपने इसी जगह पे इंप्लीमेंटेशन दे दी। न्यू माई इंटर बोला है आपने, लेकिन आपने तो सीखा है कि भाई इंटरफेस का ऑब्जेक्ट नहीं बना सकते, तो यहाँ पे न्यू माई इंटर का ऑब्जेक्ट आप नहीं बना रहे हो बेसिकली, यहाँ पे आप इस इंटरफेस के चाइल्ड क्लास का ऑब्जेक्ट बना रहे हो, ये वाला क्लास आ गया होगा समझ में। ये बेसिकली आपकी पेरेंट, पेरेंट वाली चीज़ है और ये बेसिकली आपकी चाइल्ड है, बस ये एनोनिमस क्लास है तो इसका नाम नहीं है, तो जो सिलेक्टेड है ये बेसिकली क्लास है और ये इसकी इंप्लीमेंटेशन है। तो हम लोग यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, लिख देते हैं this is first एनोनिमस क्लास, ये हमारी फर्स्ट एनोनिमस क्लास है। आई थिंक आप समझ में आ गया। अब सिंपली उसी तरीके से हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं और आपको एक्स्ट्रा क्लास बनाने की जरूरत भी नहीं पड़ी और आपका काम भी हो गया। और आप देखोगे यहाँ पे this is my first anonymous class output आ जाएगा। आई थिंक समझ में गया। अब आपको तुरंत दूसरी इंप्लीमेंटेशन देनी है तो आप सिंपली वही काम कर सकते हो। यहाँ पे माई इंटर का एक वेरिएबल ले लो I two and simply new my inter and simply दूसरी इंप्लीमेंटेशन भी दे दो, तो आपको अलग से एक्स्ट्रा क्लास बनाने की जरूरत नहीं है, आप तुरंत वहीं पे क्लास बना सकते हो अपने मेथड के अंदर ही इंप्लीमेंटेशन दे करके, and that class is known as anonymous class, a class without having any name. And यहाँ पे आप दूसरी इंप्लीमेंटेशन दे सकते हो। जब आप लिसनर वगैरह लगाते थे स्विंग में तो आपको याद होगा यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन आप ऐसे देते थे, this is second anonymous class. तो बेसिकली क्लास की बॉडी ये है, यहाँ से और यहाँ तक का स्टार्ट हुई, एंड ये आप उसी का ऑब्जेक्ट बना रहे हो, this is your parent interface, ठीक है। तो अगर आप आई टू पे कॉल करो, आई टू डॉट से हेलो, तो आपको मिल जाएगा ये वाला मैथ चालू हो जाएगा, ये वाला एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है। सो अब मैंने सिंपली रन कर दिया, सो आप देखोगे this is first and this is second. इस तरीके से आप किसी भी इंटरफेस को इंप्लीमेंट करके आप काम कर सकते हो, ठीक है। अब तीसरा तरीका है इस इंटरफेस को यूज करने का कि आप Lambda यूज कर लो। तीसरा तरीका है क्या, आप Lambda यूज कर लो, आप Lambda यूज कर लो किसकी, उसी इंप्लीमेंटेशन को, उसी इंटरफेस को इंप्लीमेंट करके और मेथड की बॉडी देने के लिए। तो हम यहाँ पे Lambda Expression भी मैं यूज करके दिखाऊंगा, ठीक है, Lambda Expression. और देखना आप Lambda Expression की हेल्प से कितना आसानी से काम हो जाएगा, ठीक है, ध्यान से देखिएगा। आ जाते हैं अपने इसमें, एंड ये दोनों इंप्लीमेंटेशन मैं कमेंट कर रहा हूँ क्योंकि मुझे एनोनिमस इंप्लीमेंटेशन नहीं चाहिए, तो ये तो मैंने सिंपली कमेंट कर दिया और मैं ऊपर ही यहीं पे, यहीं पे आ जाते, नीचे आ जाते, एंड यहाँ पे हम यूजिंग our Functional Interface, मैं लिखूंगा यूजिंग our फंक्शनल या using our interface, interface by with the help of lambda, with the help of lambda, ठीक है। कैसे करना है, सिंपली वेरिएबल तो आपको लेना ही लेना है आई सिंपली, और यहाँ पे आपको Lambda लिखना है। Lambda मैंने बताया था Lambda कैसे लिखते हैं, मैं एक बार चाहो तो मैं एक बार और चीज़ दिखा दूं आपको Lambda कैसे लिखना है। आप देख सकते हो यहाँ पे, ये देखिए, ये बेसिकली आपका मेथड है पब्लिक वाइड एम वन, और Lambda में आपको नेम, रिटर्न टाइप, मॉडिफायर हटा देना है और यहाँ पे एरो फंक्शन इंप्लीमेंट कर देना है। तो यहाँ पे आपका मेथड ऑलरेडी है क्योंकि आप यहाँ पे यूज करने जा रहे हो माई इंटर का, तो आप माई इंटर के अंदर चले जाओ, यहाँ पे आपके पास मेथड है, तो आप नाम हटा दो, रिटर्न टाइप हटा दो, ये सारे मॉडिफायर्स हटा दो, एंड यहाँ पे एरो लगा के अपनी बॉडी दे दो। सिंपली आ जाते हैं, देखते हैं वही वाला रूल है। तो यहाँ हमने ये यूज कर लिया, क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखो पैरेंथेसिस में कुछ है नहीं, परफेक्ट है। एंड हम लोग यहाँ आएंगे एंड एरो लगाने के लिए सिंपली आप डैश लगाओ एंड ग्रेटर देन का साइन लगाओ एंड सिंपली आप बॉडी दे दो, दैट्स इट। और यहाँ पे लिख दो system dot out dot print this is first time, first time I am using Lambda, और आप सेमी कोलन लगाना मत भूलो, ये चीज़ याद रखिएगा, मैंने बता दिया। बस आपकी इंप्लीमेंटेशन हो गई। जो काम आप इतने लाइन में लिख रहे थे, ये देखिए यहाँ से इतने लाइन में लिख रहे थे, वो आपने सिर्फ और सिर्फ इतने लाइन में ही कर दिया, ठीक है। और आप फिर इस पे आई पे कॉल कर सकते हो, वही मेथड देखो से हेलो एंड दैट्स इट। आप देखोगे यहाँ पे this is first time I am using lambda आ जाएगा। ये देखिए दैट मीन्स आपने Lambda क्रिएट करना सीखा था एंड Lambda यूज करना सीखा। सिंपली आपने वही काम किया, यहाँ से मॉडिफायर्स को हटा दिए हैं, नेम को हटा दिया, रिटर्न टाइप को हटा दिया, एंड यहाँ पे आपने एरो यूज कर लिया dash and greater than and simply body दे दिया। अगर आप रूल आपको पता हो तो मैंने रूल आपको सिखाए थे दो रूल कि अगर सबसे पहले हम दूसरा पहला रूल फॉलो करते हैं यहाँ पे कि अगर Lambda में सिर्फ एक ही स्टेटमेंट है तो आप इस ब्रैकेट को भी हटा सकते हो, तो हम लोग इस कर्ली ब्रेसेस को भी रिमूव कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग इस कर्ली ब्रेसेस को भी रिमूव कर सकते हैं। आप देखो कर्ली ब्रेसेस को हम लोग रिमूव कर दिए और हमारे एरर देखिए हमारा एरर यहाँ पे आया नहीं है। दैट मीन्स हमारा एक लाइन में ही काम हो गया भाई, मतलब कितना बढ़िया है। आप चाहो तो इसको हम लोग थोड़ा देर, थोड़ी देर के लिए इस तरफ खींच देते हैं पूरी लाइन को देखने के लिए। ये देखो, ठीक है, एक लाइन में ही हमारा काम हो गया। और अगर रन करेंगे तो फिर से हमारा देखो आउटपुट आ जाएगा। देखिए अगर हमें दूसरी बार इंप्लीमेंटेशन देना है तो सिंपली हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे माई इंटर आई टू ले सकते हैं एंड सिंपली हम लोग मेथड वहीं से देखेंगे अपने माई इंटर के अंदर से, एंड यहाँ पे लगाएंगे ग्रेटर देन एंड हम लगाएंगे system dot out dot println this is second, second time I am using lambda and semicolon लगा देंगे and then I I can use I two as simple normal variable and हम लोग फिर से रन करेंगे तो आप देखोगे यहाँ पे I am second time using lambda. So I think समझ में आ गया होगा कैसे। तो हम लोग सिंपली कुछ नहीं कर रहे हैं, हम लोग सिंपली Functional Interface को यूज कर रहे हैं by providing the implementation of this interface. That means हम Lambda की हेल्प से इंटरफेस की इंप्लीमेंटेशन, दैट मींस इंटरफेस के अंदर जो भी मेथड्स हैं उनकी इंप्लीमेंटेशन दे रहे हैं। बस याद रखिएगा कंडीशन ये है कि Lambda सिर्फ और सिर्फ Functional Interface के लिए यूज हो सकता है, Functional Interface को यूज हो सकता है। अगर दो मेथड हो गए तो फिर आप Lambda नहीं यूज कर सकते हो, दो मेथड हो गए तो आपको फिर एनॉर्मस क्लास यूज करना पड़ेगा यहाँ पे, जैसे ये वाला दूसरा तरीका यूज करना पड़ेगा ये वाला, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं एक और काम करते हैं। हम लोग इस समय Lambda बनाने जा रहे हैं जो दो फंक्शन को दो, दो नंबर्स को ऐड कर रहा हूँ। तो हम लोग सिंपली क्या करेंगे, एक Functional Interface बनाना पड़ेगा। तो वर्क में चलते हैं, राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पे हम लोग इंटरफेस बना लेते हैं जिसका नाम देंगे sum inter and simply interface पे क्लिक कर लेंगे। तो आप देखोगे यहाँ पे सम इंटर बन जाएगा। एंड मैं यहाँ पे पिछली बार हम लोगों ने यहाँ पे यूज़ किया था Functional Interface और मैं ये भी दिखाने जा रहा हूँ कि आप नहीं भी यूज़ करोगे तब भी कोई दिक्कत नहीं, बट आपको एक ही मेथड रखना है इसके अंदर, ठीक है। तो हम लिखेंगे पब्लिक, इवन आप पब्लिक एब्स्ट्रैक्ट नहीं भी लिखते हो तब भी by default public abstract interface में लग जाता है, ये चीज़ याद रखिएगा। अगर आपने थोड़ा सा कोड जवाब अच्छे से पढ़ा है तो आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो मैं लिखूंगा इंटीजर एंड इसका नाम दे दूंगा
सम एंड दो वेरिएबल ले लूँगा integer a and integer b. और सिंपली इस मेथड को यूज़ करने के भी, इस इंटरफेस को भी यूज़ करने के तीन तरीके हैं। अभी तो तीन तरीके हैं। सबसे पहले हम लोग एक अलग से क्लास बना लें, दूसरा एनोनिमस क्लास यूज़ करके इसको यूज़ कर लें, एंड तीसरा थर्ड तरीका, सबसे बेस्ट तरीका, आप Lambda यूज़ कर लो। तो क्योंकि ये Functional Interface है, यहाँ पे एक ही मेथड है, और अगर आपको पब्लिक पब्लिक एब्स्ट्रैक्ट यहाँ नहीं मिल रहा है तो क्योंकि ये नॉर्मल मेथड है तो पब्लिक स्टेट पब्लिक एब्स्ट्रैक्ट इंटरफेस में बाय डिफॉल्ट खुद कंपाइलर ऐड करता है। अगर आपने कोड java पढ़ी होगी तो आपको पता होगा, अदरवाइज आप खुद से भी पब्लिक एब्स्ट्रैक्ट लिख सकते हो, वो एक ही चीज़ है, ठीक है। तो वो एक ही चीज़ है, कोई इशू नहीं, ठीक है। आ जाते हैं, इसको यूज़ करते हैं अपने इसके अंदर, ठीक है, यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो सिंपल वही काम आपको करना है। क्या करना है आप देखिए, आप यहाँ पे सम इंटर का एक वेरिएबल ले लिए, sum inter, sum inter is equal to, and then हम लोग यहाँ पे एनोनिमस क्लास भी यूज कर सकते हैं और Lambda भी यूज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे यूज करने जा रहा हूँ Lambda. तो Lambda का आप पैरेंथेसिस यूज करो, बट मेथड कहाँ से देखोगे आप, सम इंटरफेस के अंदर से, ठीक है। यहाँ पे आओगे, मेथड देखो कि भाई ये जो सम इंटरफेस है ये दो यहाँ पे टाइप ले रहा है वेरिएबल्स। तो हम यहाँ पे आएंगे और हम लोग integer a, integer a comma integer b and simply arrow लगाएंगे एंड हम यहाँ पे बॉडी लिख देंगे एंड सिंपली हम लोग रिटर्न कर देंगे a plus b, that's it. हमारी इंप्लीमेंटेशन हो गई and this is our lambda. Last में हम लोग सेमीकोलन लगा देंगे तो हमारा Lambda की हेल्प से हम लोगों ने इंप्लीमेंटेशन प्रोवाइड कर दिया है हमने इस वाले इंटरफेस का। अब देखोगे एरर गायब हो चुकी है एंड हम लोग यहाँ पे यूज कर सकते हैं सम इंटर डॉट, पहले प्रिंट करते हैं एस आउट, क्योंकि रिटर्न कर रहा है value sum inter dot sum, और हम टू कॉमा सिक्स पास करेंगे। दो बार मैं यूज करूंगा एंड एक बार और यूज करूंगा S out sum inter dot sum, sum inter dot sum, यहाँ फाइव कॉमा सेवन। देखते हैं क्या हमारा सम सही आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो हमने सिंपली प्रोग्राम को रन कर दिया और आप देखोगे तो eight a two plus six eight and four plus seven eleven, ठीक है। तो इसका मतलब हमारा परफेक्टली काम हो रहा है और हम लोगों ने इंटरफेस को इंप्लीमेंट कर दिया। अब यहाँ हम दोनों रूल लगा के, जो रूल हम लोग सीखा था दोनों रूल लगा के हम यहाँ पे और भी इसको शॉर्ट में लिख सकते हैं। पहला रूल था कि भैया आपके पास अगर सिर्फ और सिर्फ सिंगल लाइन है तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इस वाले ब्रेसेस को हटा सकते हैं, ठीक है। इस वाले ब्रेस को हम लोग यहाँ से हटा सकते हैं एंड हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको हम लोग यहाँ पे ला सकते हैं, ठीक है। एंड हम लोग रिटर्न टाइप भी हटा सकते हैं, कोई भी इशू नहीं, ये अपने आप से वैल्यू को रिटर्न कर देगा, ठीक है। तो रिटर्न टाइप हटा सकते हैं। एंड दूसरा रूल क्या कहता है कि आपको टाइप लिखने की जरूरत नहीं, टाइप खुद से वो इन्फर कर लेगा। That means हम लोग इसका टाइप भी हटा सकते हैं, ब्रैकेट तो रहेगा बट हम लोग टाइप क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। दूसरा वाला रूल कहता है एंड दैट्स इट. आपका, आप देखोगे कितने शॉर्ट में कोड हो गया। अब आप लोग सोच रहे होगे इंटीजर ए और बी, इसको ये कैसे पता चलेगा कि ये इंटीजर टाइप की वैल्यू है, तो वो पता चलेगा इसके लेफ्ट साइड से। इस मेथड से वो देख के पता लगाएगा, इन्फर करेगा कि अगर ये वाला ए इंट टाइप का है तो हमारा ये वाला ए भी इंट टाइप का होगा, ये वाला बी अगर हमारा इंट टाइप का है तो हमारा ये वाला बी भी इंट टाइप का होगा। दैट मीन्स दैट मीन्स आपने काम कर दिया है, एक ही लाइन में आपने इंप्लीमेंटेशन कर दी है। और कहीं भी आपको इसके ऑब्जेक्ट की जरूरत है, पास करना है, कहीं भी सम इंटर को पास करना है तो आप ये वाला Lambda पास कर सकते हो। अभी मैं उस उस चीज़ को भी कॉम्प्लेक्स वे में करके दिखा दूंगा, ठीक है। एक एक Lambda और बनाते हैं, यहाँ पे एक Lambda बनाते हैं जो सम ऑफ जो स्ट्रिंग की लेंथ को रिटर्न कर रहा हूँ कितने आसानी से, ध्यान से देखना। हम लोग राइट क्लिक करते हैं, यहाँ पे हम लोग एक इंटरफेस बनाते हैं, Functional Interface, जिसका नाम देते हैं length inter, length inter, perfect है। एंड यहाँ पे हम लोग मेथड बनाएंगे पब्लिक एब्स्ट्रैक्ट, पब्लिक एब्स्ट्रैक्ट नहीं भी लिखोगे तभी कोई दिक्कत नहीं, इंटीजर मैं कहता हूँ गेट लेंथ, ठीक है। एंड यहाँ पे स्ट्रिंग एंड एस टी आर, ठीक है। तो बेसिकली हम एस टी आर की लेंथ यहाँ से रिटर्न करने वाले हैं, ठीक है, किसकी, एस टी आर की लेंथ रिटर्न करने वाले हैं। And I have to put here interface, ठीक है। तो हम लोग रिटर्न करने वाले हैं। एंड हम लोग सिंपली यहाँ मेन में आ जाएंगे एंड हमें अगर Lambda यूज करना होगा तो हम सिंपली क्या करेंगे, ध्यान से देखो, सिंपली हम लोग यहाँ पे ले लेंगे स्ट्रिंग, हाँ sorry length inter, length inter is equal to, and हम लोग यहाँ ले लेंगे एस टी आर। आप देखो ये सजेस्ट भी कर रहा है भाई, अगर आप एस टी आर लिखते हो एंटर कर दोगे तो Lambda अपने आप से सजेस्ट कर देगा। एंड सिंपली हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सिंपली हम लोग एस टी आर डॉट लेंथ को रिटर्न कर सकते हैं, एस टी आर डॉट लेंथ को रिटर्न कर सकते हैं एंड लास्ट में सेमी कोलन लगा सकते हैं। That's it. चाहो तो इस वाले इसको भी हटा दो, कोई इशू नहीं, ठीक है। सो आप देखोगे एक लाइन में इंप्लीमेंटेशन हो गई। जो काम आप अलग से क्लास बना रहे थे, जो काम के लिए आप अलग से एनोनिमस क्लास बना रहे थे, वो काम सिर्फ सिंगल लाइन में हमारा हो गया परफेक्टली, कोई भी दिक्कत नहीं। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, अपने इस length inter dot get length use कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हम अपनी स्ट्रिंग पास करते हैं durgesh tiwari, एंड सिंपली अगर रन करेंगे तो हमें हमारे इस स्ट्रिंग की लेंथ मिल जाएगी। आप देखोगे 14 है इस स्ट्रिंग की लेंथ। अगर आपको नहीं लग रहा है वैल्यू यहीं से आ रही है तो आप यहाँ पे प्रिंट भी कर सकते हो length of length of the string is, and फिर से आप रन कर दो प्रोग्राम, ठीक है। फिर से आप प्रोग्राम रन करके देख लो, ये 14 यहीं से आ रही थी, देखिए परफेक्ट है। तो इस तरीके से आपने Lambda बनाना आई थिंक सीख लिया होगा। Lambda किस लिए यूज होता है ये भी सीख लिया होगा कि भैया हमारा कोई भी Functional Interface है, मैं बार बार फोकस कर रहा हूँ कि ये Functional Interface के ही साथ चलेगा, ये चीज आप मत भूलिएगा, ठीक है। अब चलते हैं और ध्यान से देखिए, अब हमने Lambda बनाना सीख लिया कि Lambda को Functional Interface के साथ कैसे यूज करेंगे। अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे Lambda को यूज करके हम लोग थ्रेड्स को भी क्रिएट कर सकते हैं। तो हम लोग सबसे पहले बंद कर देते हैं सब चीज, एंड थ्रेड्स को कैसे क्रिएट करते हैं ये चीज आपको पता होगा। Lambda को यूज करके कितने आसानी से जितने मर्जी उतने थ्रेड्स क्रिएट कर, क्रिएट कर सकते हैं। देखिए राइट क्लिक करके और यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं एक क्लास जिसका नाम देते हैं thread demo. Main class basically होगी थ्रेड डेमो, एंड इसके अंदर हम सिंपली आएंगे मेन मेथड बना लेंगे। अब सपोज हमें यहाँ पे थ्रेड क्रिएट करना है, first thread first thread create करना है। अब आप बस सिचुएशन समझिएगा, first thread create thread create करना है जिसका नाम रखना है थ्रेड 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 जॉन, ठीक है। जॉन बेसिकली थ्रेड का नाम रखना है। अब आपके पास बहुत वही सारे तरीके हैं, आप क्या कर सकते हो, एक यहाँ पे जाके एक नई क्लास बना सकते हो जो इंप्लीमेंट कर रही हो रनेबल इंटरफेस को। बट हमारे दिमाग में आया है कि यार अगर रनेबल इंटरफेस एक Functional Interface है तो क्यों ना हम लोग Lambda यूज करें, परफेक्ट है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली रनेबल का एक वेरिएबल बना लेंगे एंड ये बेसिकली हमारा थ्रेड वन होगा, और यहाँ पे एनोनिमस क्लास ना यूज करके हम लोग यहाँ पे यूज कर लेंगे Lambda. देखिए सबसे पहले आप ये जरूर चेक करिए क्या ये रनेबल रनेबल के अंदर एक ही मेथड है, क्या ये Functional Interface है? तो जी हाँ, ये बिल्कुल Functional Interface है। तो हमें बेसिकली रन हटा देना होगा, वॉइड हटा देना होगा, एब्स्ट्रैक्ट पब्लिक ये सब हटा देना होगा, एंड ब्रेसेस में भी हमें कुछ पास नहीं करना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे आएंगे सिंपल, हम लोग ब्लैंक पैरेंथेसिस यूज करेंगे, एरो फंक्शन एरो लगाएंगे सिंपल एंड सिंपल, ये हमारी होगी बॉडी, ये हमारी होगी थ्रेड की body, this is a body of the thread, so this is body of the body of the thread. That means यहाँ मुझे टास्क लिखना है, स्टफ लिखना है जो थ्रेड से कराना है। तो सपोज मुझे क्या करना है, थ्रेड से एक से लेकर दस तक नंबर्स प्रिंट कराने हैं, तो मैं प्रिंट कर देता हूँ for integer i is equal to one, i is less than equal to ten and i plus plus, and यहाँ पे मैं प्रिंट कर देता हूँ S out, sorry sorry S out, and यहाँ लिख देता हूँ value of I is and फिर आई की वैल्यू, ठीक है। आप एक बार देख लीजिए, कुछ गलत है तो सही कर लेंगे, बट हमारे हिसाब से कोई गलत नहीं होगा। और हम चाहते हैं यार एक बार प्रिंट कर दे तो ये कुछ सेकंड के लिए ये करंट थ्रेड स्लीप हो जाए, तो हम लिखेंगे thread dot sleep method sleep करने के लिए। ये सब नॉर्मल सा स्टफ है, एक एक सेकंड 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 तक का मैं स्लीप कराऊंगा, ठीक है। और यहाँ पे एक्सेप्शन आएगी तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक्सेप्शन को हम लोग सराउंड नहीं करेंगे, एक्सेप्शन <laughs> इसको आप ट्राई कैच के अंदर रख सकते हो या यहाँ पे थ्रोज एक्सेप्शन भी लिख सकते हो, थ्रोज एक्सेप्शन, ठीक है। बट क्योंकि ये दूसरे थ्रेड में आ रही है तो हमें बेसिकली यहाँ पे क्या करना होगा, इसको सराउंड पे ट्राई कैच करना ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे थ्रोज हटा देते हैं क्योंकि दूसरे थ्रेड के अंदर आ रही है, ठीक है। तो बेसिकली हमने ट्राई कैच लगा दिया, तो ये को इस कोड को मैंने सिंपली ट्राई कैच के अंदर रख दिया और कुछ नया नहीं किया है, ये कोड को अंदर सिंपली ट्राई कैच के अंदर रख दिया। अब ये हमारा बेसिकली थ्रेड बनकर रेडी है। अब हम इस थ्रेड को स्टार्ट भी कर सकते हैं। यहाँ पे हम लोग थ्रेड डॉट सेट नेम कर सकते हैं, सबसे पहले थ्रेड डॉट सेट नेम। तो बेसिकली क्या करना होगा हमें, थ्रेड को, क्योंकि ये थ्रेड की इंप्लीमेंटेशन है ना सिर्फ, तो हमें यहाँ पे थ्रेड क्लास भी यूज़ करना पड़ेगा। Thread T is equal to new thread, और मुझे यहाँ पे थ्रेड वन पास करना होगा, परफेक्ट है। एंड हम लोग simply T dot set name पहले कर देंगे एंड नाम दे देंगे जॉन, ये हमारे थ्रेड का नाम है। एंड सिंपली हम लोग क्या कर देंगे, यहाँ टी डॉट स्टार्ट कर देंगे, दैट्स इट. तो बेसिकली हमारा ये थ्रेड की इंप्लीमेंटेशन थी एंड हम लोग थ्रेड क्लास का ऑब्जेक्ट यूज करेंगे, अपने थ्रेड का जो रेफरेंस होगा वो पास कर देंगे यहाँ पे, एंड हम लोग उस थ्रेड का नाम सेट कर देंगे एंड थ्रेड को स्टार्ट कर देंगे। तो ये बेसिकली Lambda की हेल्प से हम लोग, हम लोगों ने एक थ्रेड बना लिया। एंड ये तो पहले वाला प्रोग्राम चल रहा है, हम राइट क्लिक करेंगे एंड ये वाला प्रोग्राम चला देंगे। सो आप देखोगे हमारा थ्रेड स्टार्ट हो गया, एक एक सेकंड बाद हमारा वैल्यूज को सारे प्रिंट कर दे रहा है। तो इस तरीके से आप Lambda यूज करके थ्रेड बना सकते हो और बहुत सारे थ्रेड बना सकते हो उसी समय तुरंत on instant with the help of lambda expression. एक थ्रेड आप और बना सकते हो, सपोज आपको टेबल प्रिंट करनी है तो आप यहाँ पे डायरेक्ट रनेबल ले सकते हो, runnable T two, this is basically thread two, and आप सिंपली एरो फंक्शन यूज करो शॉर्ट कोड को शॉर्ट करने के लिए, एंड सिंपली ट्राई कैच लगाओ। क्यों? क्योंकि इसके अंदर इंटरप्टेड एक्सेप्शन आएगी, तो आप ट्राई कैच जरूर लगा दो।
इंटरप्टेड एक्सेप्शन, ठीक है। एंड यहाँ पे आएंगे हम लोग बॉडी दे देंगे, ठीक है, परफेक्ट। ये क्या कह रहा है, ये कुछ कह रहा है, ये कह रहा है नेवर थ्रो। अब अच्छा अभी थ्रो होगी क्योंकि हम लोग स्लीप यूज़ करने वाले हैं, तो हम लिखेंगे for integer I is equal to one, I is less than equal to ten I plus plus, and हम यहाँ पे प्रिंट करने वाले हैं टू के टेबल, तो मैं यहाँ लिख दूंगा, लिख दूंगा, लिख दूंगा सिंपल आई इंटू टू, ठीक है। तो टू की टेबल टेन तक प्रिंट हो जाएगी एंड मैं थ्रेड डॉट स्लीप करूँगा दो दो सेकंड बाद, तो बेसिकली मिली सेकंड्स है, तो यहाँ पे मिली सेकंड मैंने पास कर दिया। एंड then वही तरीका होगा जो थ्रेड का इंप्लीमेंटेशन टी टू में आ चुकी है, तो मैं क्या करूँगा यहाँ पे सिंपल थ्रेड का एक नया ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, T two two equal to new new thread, and यहाँ टी टू पास कर दूंगा एंड सिंपली टी टू टू अगर नाम सेट करना है तो कर दो, अदरवाइज सिंपली स्टार्ट कर दो, दैट्स इट. तो हमारा थ्रेड टू भी स्टार्ट हो जाएगा। अब मुझे अलग से कोई क्लास बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सारा काम हमारा Lambda से हो जा रहा है। तो आप देखोगे टू वन जा टू, टू टू जा फोर, दो थ्रेड साइमल्टेनियसली चल रहे हैं और साथ ही साथ में जो मेन थ्रेड था वो चलता है और बंद हो जाता है बाद में, ठीक है। थ्रेड का कॉन्सेप्ट अगर आपको पता हो तो आई थिंक समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो आप देखोगे जो जॉन वाला थ्रेड था उसने अपना काम कर दिया, अब ये दूसरा थ्रेड काम कर रहा है। अगर आपको यहाँ पे थ्रेड के बारे में चीज़ें नहीं पता है तो मैं वीडियो ऑलरेडी बना के रखा हूँ, आप जाके देख लीजिएगा। आप चले जाइए यहाँ प्लेलिस्ट इन वन वीडियो, तो मैं आपको दिखा भी देता हूँ, ठीक है। सो मैंने सिंपली यहाँ पे अपने प्लेलिस्ट में जा रहा हूँ, तो यहाँ पे प्लेलिस्ट में आप आ जाएंगे एंड प्लेलिस्ट में देखोगे तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिलेंगी। यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट है वो learn technology in one video की है, तो आप यहाँ पे मिल जाएगी आपको। एंड यहाँ पे देखोगे तो आपको थ्रेड से रिलेटेड कॉन्सेप्ट की वीडियो मिल जाएगी, स्ट्रीम एपीआई की है, यहाँ देखो कलेक्शन की है, एंड हमें थ्रेड से रिलेटेड भी इसमें वीडियो थी भाई, कहीं ना कहीं थी शायद वीडियो, हाँ हाँ एक वीडियो मैंने बनाई थी, ये देखिए, ठीक है, multi threading using Java and Lambda anonymous class, ये तो थ्रेड का ही पार्ट है, ठीक है। तो ये दोनों हम लोगों ने यहाँ पे बनाया था, तो आप इसको जाके सीख सकते हो। तो इस तरीके से थ्रेड की इंप्लीमेंटेशन देते हैं विद the help of lambda. आपको यहाँ पे Lambda क्रिएट करना आ रहा है और Functional Interface को देखना आ रहा है, तो आप शायद काम कर लोगे, मतलब कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अब चलते हैं, हम लोगों ने Lambda को यूज़ करके थ्रेड को बना लिया। अब देखते हैं कि कैसे हम लोग अपने डेस्कटॉप एप्लीकेशन में थ्रेड का यूज़ करते हैं, ठीक है, डेस्कटॉप एप्लीकेशन में थ्रेड का यूज़ करते हैं। तो गाइस हम लोग यहाँ पे डेस्कटॉप एप्लीकेशन में Lambda Expression देखने के लिए हम लोग को सिंपली एक विंडो बनानी पड़ेगी और उसकी, उसके लिए एक बटन बनानी पड़ेगी, ठीक है। और हम लोग देखेंगे बटन के क्लिक करने पे कैसे हम लोग इवेंट्स को हैंडल करते थे, फिर हम लोग वहाँ पे Lambda कैसे यूज़ करेंगे, ठीक है। जहाँ जहाँ Functional Interface का कॉन्सेप्ट आएगा वहाँ वहाँ आप Lambda यूज़ कर सकते हो, ठीक है, ध्यान से देखते जाइएगा। हम लोग सिंपली राइट क्लिक करते हैं और यहाँ पे एक बना लेते हैं my window Java class and नाम दे देंगे इसका माई विंडो, ठीक है, माई विंडो एंटर कर देंगे तो हमारे पास एक विंडो आ जाएगी। और सिंपल सी विंडो बनानी है तो मैं यहाँ पे कोई मतलब दो तरीके से विंडो बना सकते हैं, एक तो इनहेरिट करके बना सकते हैं फ्रेम को और एक तो हम डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं अपने मेन मेथड के अंदर। तो मैं वही काम करूँगा। हम लोग क्या करेंगे, सिंपल हम लोग विंडो बनाने के लिए विंडो बनाने के लिए हम लोग क्रिएट करेंगे ऑब्जेक्ट ऑफ जे फ्रेम। हम लोग जे फ्रेम का ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे, देखते जाओ कैसे करेंगे। जे फ्रेम आप जैसे लिखोगे आ जाएगा एंड हम लोग लिख देंगे frame is equal to new J frame. तो ये बेसिकली हमारा ऑब्जेक्ट है और यहाँ पे हम लोग टाइटल पास कर सकते हैं, लिख देते हैं माई विंडो। परफेक्ट है। तो ये हमारा एक विंडो है, इसको हम लोग अभी दिखाएंगे भी। देखिए कैसे दिखाएंगे। हम लोग क्या करेंगे, हम लोग लिखेंगे frame dot set default close operation and यहाँ लिख देंगे frame J frame dot J frame dot exit on close. ये बेसिकली मैंने इसलिए दे दिया कि भाई हम लोग जब इसको क्लोज करें तो ये एग्जिट हो जाए, ठीक है। एंड हम लोग अपने फ्रेम को सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे सेट विजिबल करके ट्रू कर देंगे। That means हमारा फ्रेम दिख जाए। अभी मैंने कोई बटन नहीं ऐड की। अगर मैं इस प्रोग्राम को चलाता हूँ तो तीन लाइन में आपका एक विंडो क्रिएट हो जाएगा। आप ध्यान से देखिए, मैंने प्रोग्राम को चला दिया और आप देखोगे लेफ्ट टॉप साइड पे यहाँ पे एक विंडो आ गया, बट साइज इसकी बहुत छोटी है, मैं इसको बड़ा कर सकता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे एक विंडो क्रिएट हो गया। तो तीन लाइन की हेल्प से हम विंडो क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। अब हम लोग इसमें बटन्स को भी ऐड कर सकते हैं। बटन्स आप सेट विजिबल के पहले मैं यहाँ पे बटन्स को ऐड करूँगा, ठीक है। यहाँ पे हम लोग बटन को बनाऊंगा, क्रिएट करूंगा बटन को, क्रिएट करूंगा बटन को एंड ऐड करूंगा अपने जे फ्रेम पे, ठीक है। तो देखते जाइए कैसे बटन बनाने के लिए सिंपली आप जे बटन यूज़ करोगे। अगर आपने थोड़ा सा भी पढ़ा होगा तो आपको पता होगा स्विंग के बारे में। जे बटन मैं यूज़ करूंगा, बटन पे लिख दूंगा यहाँ पे क्लिक मी, बटन पे लिख दूंगा क्लिक मी एंड सिंपली मैं क्या करूंगा, इस बटन को उठा के ऐड कर दूंगा अपने फ्रेम पे। तो सिंपली आप फ्रेम का ऑब्जेक्ट लीजिए, फ्रेम डॉट ऐड और सिंपली बटन को यहाँ पे पास कर दीजिए क्योंकि बटन एक कंपोनेंट है। That's it. अब अगर मैं रन करता हूँ तो हमारे पास एक बटन भी दिख जाएगी। आप देखोगे उस फ्रेम पे एक बटन देखिए हल्के से दिख रही है, बट इसकी विड्थ हल्का सा बड़ी हो गई देखिए, ठीक है। तो मैं क्या करने जा रहा हूँ, सबसे पहले इस फ्रेम का थोड़ा साइज बढ़ाऊंगा और बटन हमारे पूरे विड्थ को ले रही है तो इसको भी मैं इसको भी फिक्स करूंगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, ध्यान से देखिए, हम लोग बटन को सेट करने से पहले हम लोग जहाँ फ्रेम बनाए थे उसी frame dot set size call करेंगे और यहाँ पास करेंगे विड्थ और हाइट। तो मैं पास कर दे रहा हूँ four by four hundred by four hundred, that's it, four hundred by four hundred. तो शेप नहीं, यहाँ सेट साइज में पास करूँगा, ये देखिए साइज, ठीक है। तो विड्थ 400 एंड हाइट भी फोर फोर हंड्रेड है, तो ये अपने आप से 400 बाई 400 का हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसका इसका लेआउट भी सेट करेंगे। तो बेसिकली मैं लिखूंगा frame dot set layout, set layout and layout में मैं नल पास कर दूंगा। इससे क्या होगा कि अभी मैं स्टार्टिंग में मुझे लेआउट के बारे में नहीं पता तो मैंने नल कर दिया, तो कोई भी लेआउट नहीं होगा। अगर अब मैं रन करता हूँ तो आप देखोगे आपको हल्का फुल्का कुछ ध्यान में आएगा, बट यहाँ पे देखोगे आपको यहाँ पे नहीं दिख रही क्या, यहाँ पे आपको ये चीज़ नहीं दिख रही कि भाई हमारी बटन कहाँ पे है, बटन गायब भी हो गई। अगर मैं फुल स्क्रीन पे करता हूँ तो भी नहीं दिख रही। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कुछ यहाँ पे ये हो रहा है लेआउट की हेल्प से हो रहा है। तो यहाँ पे मैं एक लेआउट लगाऊंगा जिसका नाम है न्यू फ्लो लेआउट, ठीक है, न्यू फ्लो लेआउट लगाऊंगा, तब हमारा एक फ्लो बन जाएगा लेआउट का लेफ्ट टू राइट, ठीक है, लेफ्ट टू राइट। देखिए तो इसमें क्या है, कंपोनेंट अगर आप फ्लो लेआउट आपने अपने फ्रेम का लेआउट फ्लो सेट कर दिया है, इसका मतलब कंपोनेंट ऐड करोगे तो लेफ्ट टू राइट, एक एक बटन और ऐड करेंगे तो इसके लेफ्ट राइट में आ जाएगी, राइट में आ जाएगी। बट हम लोग को इतना कॉन्सेप्ट समझने की जरूरत नहीं स्विंग की, क्योंकि हम लोग स्विंग तो सीख नहीं रहे, हमें बस ये सीखना है कि हम लोग कैसे Lambda यूज करेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो अब बेसिकली मेरा मोटो ये है कि हम लोग काम कैसे करेंगे क्लिक पे। हम लोग को यहाँ पे इवेंट हैंडल करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी हम कोई बटन क्लिक करते हैं, जब भी कोई यूजर आप, आपके सॉफ्टवेयर से इंटरेक्ट करना चाह रहा है, तो ये बेसिकली हमारा एक सॉफ्टवेयर ही है। जब भी आप अपने सॉफ्टवेयर से इंटरेक्ट करना चाह रहे हो तो वहाँ पे एक इवेंट जनरेट हो रहा है, मतलब बार बार आप बटन को क्लिक करो तो इवेंट जनरेट हो रहा है, और उस इवेंट को हैंडल करने के लिए हमारे पास लिसनर्स हैं। तो जब हम क्लिक कर रहे हैं तो एक्शन इवेंट जनरेट हो रहा है, तो उस एक्शन को एक एक्शन लिसनर ही सुन सकता है। तो हम बेसिकली यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं एक्शन लिसनर। तो अगर एक्शन लिसनर के बारे में देखूं तो एक्शन लिसनर एक इंटरफेस है, एक्शन लिसनर। और ये देखो सबसे बढ़िया चीज़ है कि एक्शन लिसनर के पास सिर्फ एक ही मेथड है, एक्शन परफॉर्म। दैट मीन्स ये क्या हुआ, ये एक तरीके का Functional Interface हुआ। और हम लोग क्या कर सकते हैं, इस Functional Interface की जगह पे जहां इसकी इंप्लीमेंटेशन देनी होगी वहां पे हम लोग Lambda लिख सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग ट्राई करते हैं विदाउट Lambda. तो हम लोग देखेंगे कैसे करना है। अब ध्यान से आप लोग देखते जाइएगा। हमारे पास बटन पे एक मेथड होता है, फंक्शन होता है लगाने के लिए कि भैया हम क्लिक करेंगे तो होगा क्या। तो हम लोग बटन डॉट, यहाँ एक फंक्शन है add action listener. Add action listener मतलब हम यहाँ पे एक लिसनर ऐड कर रहे हैं अपने बटन पे, लेकिन यहाँ पे मुझे उसी एक्शन लिसनर की इंप्लीमेंटेशन पास करनी है। आई थिंक समझ गए, मतलब इसकी इंप्लीमेंटेशन पास करनी है यहाँ पे, और वही इंप्लीमेंटेशन चलेगी जब आप इस बटन को क्लिक करोगे। तो अब इंप्लीमेंटेशन पास करने के तीन तरीके हैं फिर से, या तो आप एक नई क्लास बना लो और इस इंटरफेस को एक्शन लिसनर को इंप्लीमेंट कर दो एंड उसका ऑब्जेक्ट यहाँ पास कर दो, यहाँ पे उसका ऑब्जेक्ट पास कर दो, या तो आप एनोनिमस क्लास यहाँ पे बना के पास कर दो, और या तो आप Lambda पास कर दो। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एनोनिमस क्लास पहले ट्राई करेंगे। तो आपको सिंपली लिखना है न्यू और एक्शन लिसनर, अपने पेरेंट का नाम लिखना है लिसनर, ठीक है। बस आप मेरे साथ काम करते जाइएगा और ये सजेस्ट कर रहा है एक्शन लिसनर तो आप एंटर कर दीजिएगा, दैट्स इट. आप देखोगे ये बेसिकली आपका पेरेंट क्लास है और न्यू मतलब ऑब्जेक्ट बना है एंड ये ब्रेसेस है ऑब्जेक्ट बनाने वाला कंस्ट्रक्टर वाला, एंड देन ये आपका एनोनिमस क्लास है जो कि यहाँ पे खत्म हुआ है एंड ये उसकी इंप्लीमेंटेशन है। तो अब जब आप इस बटन पे क्लिक करोगे तो जो आपने एक्शन लिसनर का ऑब्जेक्ट यहाँ पे पास किया, इंप्लीमेंटेशन पास की है, वही इंप्लीमेंटेशन कॉल हो जाएगी। मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, बटन क्लिक लिख देता हूँ, बटन क्लिक, या फिर अगर आप विंडो पॉपअप देना चाह रहे हो तो जे ऑप्शन पेन नाम का एक क्लास है, उसको यूज करके यहाँ पे सो सो डायलॉग बॉक्स पास कर सकते हो, डायलॉग, ठीक है, सो मैसेज डायलॉग यहाँ पे पास कर देंगे, नल पास करेंगे एंड सिंपल सा हम यहाँ पे एक मैसेज पास कर देंगे, हे बटन क्लिक।
बटन क्लिक, ठीक है। सो आई थिंक समझ गए होंगे आप। अब हम लोग सिंपली जैसे बटन पर क्लिक करेंगे ये एनोनिमस क्लास की इंप्लीमेंटेशन चल जाएगी। तो अगर मैं यहाँ पे रन करता हूँ तो आप देखते जाओ, ठीक है। और मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ, आप ध्यान से देखिएगा, मैं बटन क्लिक करूंगा, ये देखिए हे बटन इज क्लिक्ड और बटन क्लिक का ऑप्शन यहाँ पे आ गया, hey button is click, button click का ऑप्शन। दैट मीन्स हमारा एनोनिमस, एनोनिमस क्लास का काम हो गया। Functional Interface था इसीलिए एनोनिमस क्लास चल गई। अब ध्यान से देखिए, इस एनोनिमस क्लास की जगह पे हम लोग Lambda भी यूज कर सकते थे, इतना फर्जी का कोड लिखने की जरूरत हमें नहीं थी। तो हम लोग इसको हटाने जा रहे हैं, सबसे पहले इसको कॉपी कर लेते हैं क्योंकि अभी हम लोग इसको यूज करेंगे, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक का हटा देंगे, ठीक है, पूरा हटा देंगे। ये हमारा बेसिकली मेथड है, इसके अंदर हमें पास करना है इंप्लीमेंटेशन ऑफ दिस इंटरफेस, जिसके अंदर आपने इस एक्शन परफॉर्म मेथड की बॉडी दे रखी हो। तो अब मुझे पता है कि ये बेसिकली एक Lambda Expression, Functional Interface की तरह काम कर सकता है, क्योंकि Functional Interface के अंदर एक ही मेथड होता है, इसके अंदर भी एक ही मेथड है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली ध्यान से देखिए, इस मेथड को एज अ Lambda लिख देंगे। कैसे? इस पब्लिक को हटा दीजिए, वाइड को हटा दीजिए, एक्शन परफॉर्म को हटा दीजिए, एंड ब्रेसेस में ठीक है ये रहेगा, एंड फिर आप यहाँ पे एरो सिंबल यूज कर लीजिएगा, दैट्स इट, और फिर इंप्लीमेंटेशन दीजिए। आ जाते हैं वापस यहाँ पे, एंड सिंपली हम लोग यहाँ पे ये ब्रैकेट लगाएंगे क्योंकि आगे की सब चीज़ हटा चुके हैं, एंड यहाँ पे लिखेंगे एक्शन इवेंट, ये देखिए action event, and simply E, and simple हम लोग लगाएंगे एरो, एंड फिर सिंपली हम लोग दे देंगे अपनी body, that's it, it is a body of the class या Lambda. हम यहाँ पे वो चीज़ पेस्ट कर सकते हैं, परफेक्ट है। तो बेसिकली मैंने यहाँ दो लाइन लिखी है Lambda की हेल्प से, हाँ, मतलब दो लाइन लिखी है, इसलिए मैंने इस ब्रेसेस को रखा हुआ है। अगर एक सिंगल लाइन होती तो हम इस ब्रेसेस को भी हटा देते थे, कोई दिक्कत नहीं। अगर मैं रन करूँ तो कोई इशू नहीं होगा, हमारा प्रोग्राम परफेक्टली वैसा ही चलेगा जैसे पहले चल रहा था। देख लीजिए। तो Lambda का मतलब यह है कि आप कोड को सॉर्ट कर सकते हो। एक चीज़ हम लोगों ने रूल में पढ़ा था कि रूल में पहला रूल यही पढ़ा था कि अगर एक ही लाइन है आपके इसके अंदर तो आप ब्रेसेस को हटा सकते हो, बट यहाँ पे मल्टीपल लाइन है तो आप ब्रेसेस को नहीं हटा सकते, बट टाइप भी हटा सकते हैं, टाइप अपने आप से इन्फर हो जाएगा तो हम इस ई को भी हटा सकते हैं। परफेक्ट है, एंड हमारा काम परफेक्टली होगा, हमारा काम परफेक्टली होगा। ये देखिए, ठीक है। तो डेस्कटॉप में एप्लीकेशन में ऐसे यूज करेंगे। तो कहीं भी आपको इवेंट, आपको कहीं भी Functional Interface की इंप्लीमेंटेशन पास करनी है, वहां आप डायरेक्ट आंख बंद करके Lambda को पास कर दिए, कोई भी इशू नहीं है, ठीक है। और इवन इस चीज़ को हटा सकते हो, अगर आपके पास एक आर्गुमेंट है तो इस चीज़ को भी आप हटा सकते हो, कोई भी इशू नहीं। आप देखोगे सारा काम हो गया। तो बहुत ज़्यादा एंड्रॉयड अगर आप सीखते हो या कोई भी एप्लीकेशन बनाना सीखते हो तो Lambda बहुत ज़्यादा यूज हो रहा है, हो रहा है आजकल। क्यों? क्योंकि भाई Functional Interface की इंप्लीमेंटेशन पास करनी है, आप Lambda पास करो, क्यों एनोनिमस क्लास बनाओगे, क्यों आप ये काम करोगे, क्यों आप वो काम करोगे, ठीक है। तो आप Lambda पास करो फटाक से। अब आप फटाफट काम कर सकते हो Lambda की हेल्प से। Lambda बनाना सिखा दिया, और डेस्कटॉप एप्लीकेशन में ही नहीं, कहीं भी एंड्रॉयड में, कहीं भी java एफएक्स में, कहीं भी आपको कहीं भी आपको इंप्लीमेंटेशन पास करनी किसी इंटरफेस की जो कि Functional Interface है, वहां आप Lambda को पास कर सकते हो। मेथड के डायरेक्ट ब्रैकेट में ही आप फंक्शंस को पास कर सकते हो, फंक्शन की इंप्लीमेंटेशन डायरेक्टली पास कर सकते हो। सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा क्या है। अब इसकी थोड़ा सा एक लिमिटेशन बता देता हूँ, सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे Lambda की लिमिटेशन ये है कि ये हमेशा और हमेशा सिर्फ और सिर्फ ये यूज होगा Functional Interface के लिए। सपोज आपके पास किसी भी इंटरफेस के अंदर दो मेथड हैं तो वहाँ पे Lambda नहीं यूज़ होगा, तो वहाँ पे एनोनिमस क्लास यूज़ करना पड़ेगा। सपोज मुझे यहाँ पे लगाना है इस बटन पे, और भी बहुत सारे लिसनर हैं, बटन पे लगाना है on add mouse listener, add mouse listener, add mouse listener या ऐड माउस मोशन लिसनर, ठीक है, ये लगाना है। अब क्या हुआ, इसके अंदर मुझे देखना है कि ओके यहाँ मुझे इंप्लीमेंटेशन पास करनी है माउस मोशन लिसनर की। तो चलो भाई माउस माउस मोशन लिसनर को पहले देखते हैं। Mouse motion listener, mouse motion adapter नहीं, mouse motion listener, mouse motion listener, ठीक है, इसको देखते हैं क्योंकि उसी की इंप्लीमेंटेशन यहाँ पास करनी है, तो इसको देखेंगे। अब यहाँ पे एक्शन लिसनर में तो बड़ा अच्छा हो गया था भाई, मतलब हम लोग को पका पकाया खीर मिल गया था। क्यों? क्योंकि हम लोग को एक ही मेथड मिला था एक्शन परफॉर्म का, ठीक है, बट यहाँ पे दो मेथड हैं, माउस ड्रैग्ड और माउस मूव्ड, दो मेथड आ गए, ठीक है, आ गया समझ में, mouse dragged and mouse moved. तो अब ये हमारा Functional Interface नहीं है, यहाँ पे आप Lambda नहीं यूज़ कर सकते। तो अगर यहाँ पे अगर मान लो यूज़ करने का ट्राई भी मार रहे हो, अगर ऐसे यूज़ भी कर रहे हो, ठीक है, और यहाँ पे इसके अंदर दोनों चीज़ क्या है, माउस इवेंट है, तो सपोज अगर आप माउस इवेंट यहाँ पास भी कर रहे हो तो आ जाएगी एरर, ठीक है। देखिए एरर दे रहा है, ये कुछ कह रहा है, वो कह रहा है non overriding abstract method found in interface this, ठीक है, दैट मीन्स आप नहीं यूज़ कर सकते। तो यहाँ पे आपको एनोनिमस क्लास भी यूज़ करना ही पड़ेगा। अब बहुत लोग, जब मैं Lambda सिखा रहा था तो बहुत लोग सोच रहे होंगे कि अरे जब Lambda है तो फिर एनोनिमस क्लास का तो छुट्टी हो गई। नहीं, एनोनिमस क्लास की एक अपनी इंपॉर्टेंस है। अब यहाँ पे आप एनोनिमस क्लास को यूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे आप देखो, क्योंकि यहाँ पे दो मेथड है और एनोनिमस क्लास एक बार में दो मेथड्स को भी ओवरराइड कर सकता है, तीन मेथड, चार मेथड, पांच मेथड, सब मेथड को ओवरराइड कर सकता है। बट Lambda हमेशा सिर्फ और सिर्फ एक ही मेथड को ओवरराइड करने के लिए यूज होगा। तो ये Lambda की थोड़ी सी एक लिमिटेशन है कि सिर्फ और सिर्फ ये किसके साथ चलता है, ये चलता है सिर्फ और सिर्फ Functional Interface के साथ। जहाँ कहीं भी किसी भी इंटरफेस के अंदर अगर दो या दो से ज़्यादा मेथड्स आ गए तो वहाँ पे आपको एनोनिमस क्लास ही यूज़ करना पड़ेगा, चीज़ याद रखिए। दूसरी चीज़, लोग ये कंफ्यूज हो जाते हैं कि Lambda Expression नया फीचर है java में बाकी लैंग्वेजेस के कंपैरिजन में, तो ऐसा नहीं है। अनफॉर्चुनेटली java में Lambda Expression बहुत लेट में आया है, बाकी लैंग्वेजेस में ये बहुत पहले से है। सो हम ये नहीं कह सकते कि java में ये नया आया है बाकी लैंग्वेजेस के कंपैरिजन में। पाइथन हो गया आपका, स्काला हो गया, तमाम तरीके, लिस्प वगैरह हो गया, तो उन सब प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में सबसे पहली लिस्प ही प्रोग्रामिंग लैंग्वेज थी जिसमें Lambda Expression यूज़ होता है, वो Functional programming language है, ठीक है। तो java कह सकते हैं एट लास्ट है जिसके अंदर फंक्शनल प्रोग्रामिंग को एनेबल करने के लिए Lambda Expression को लॉन्च किया गया। बट आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा, काफ़ी चीज़ें मैंने आपको इस वीडियो में सिखाई कि आप Lambda को कैसे यूज़ करेंगे। कोई अगर क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, और अगर अभी तक वीडियो देख, देख रहे हो भाई तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दो। और सपोर्ट करने के लिए भाई थोड़ा सा मुझे सपोर्ट चाहिए, और अपना नाम कहाँ से हो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, जिससे भाई मुझे ये पता चले कि भाई मेरे वीडियोस को लोग कहाँ से देख रहे हैं, कुछ यूजफुल चीज़ें मिल रही कि नहीं मिल रही। अगर आपको थोड़ा सा भी कुछ यूजफुल लगा तो आप वीडियो में कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, सजेशन बता, बता सकते हो, कोई फीडबैक देना है दे सकते हो, वीडियो कैसी लगी ये सब चीज़ आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो, या मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पे कोशिश करूँगा आपके मैसेज को रीड करने के लिए। इस वीडियो में इतना रखते हैं। आई होप सारे टॉपिक्स क्लियर हो गए हैं जो मैंने आपको स्टार्टिंग बताए थे, और ये वीडियो काफ़ी अच्छी है, इसको देखिए और एंजॉय करिए, अपने दोस्तों को भी शेयर करिए।
चलिए मैं मिलता हूँ, अगर ऐसे ही आपका सपोर्ट बना रहेगा तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।